हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे आप लोग? Welcome back to our channel. तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग यहाँ पे General Awareness का मास्टर लेक्चर सीरीज देख रहे थे एंड हम लोग सबसे पहले जो स्टार्ट किए हमारे subject that is your history. आज हम लोग हिस्ट्री का देखने वाले हैं गोल्डन क्लासिक एज, यानी कि जो है गुप्त काल को कहा जाता है स्वर्णिम काल, ठीक है। क्यों कहा जाता है सारी चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। हम लोग स्टार्ट किए हमारा हिस्ट्री को सबसे पहले, और हिस्ट्री के बाद आने वाले दिनों में आपको polity, economics, geography, static GK सारे का जो है आपको मास्टर लेक्चर मिलेगा। ए टू जेड आपको सिलेबस बेस्ड मिलेगा। आप कोई भी अगर गवर्नमेंट जॉब का तैयारी करो, चाहे वो आपका रेलवे हो, एसएससी हो या फिर बैंकिंग हो, सभी के लिए आपका मास्टर वीडियो होगा, क्योंकि सारे का हम लोग प्रीवियस का पेपर देखते हुए, उसका सिलेबस का पैटर्न का रिसर्च करते हुए, उस सब का स्टडी करते हुए इसको बनाया जाता है। एक पर्टिकुलर कोई भी हम लोग जो लेक्चर लाते हैं उसको बनाने में तीन से लेकर चार दिन लगता है। बहुत ज़्यादा मेहनत किया जाता है, इसके पीछे दो तीन आदमियों का हाथ रहता है सारे चीज़ को कलेक्ट करने में, रिसर्च करने में कि कोई भी पॉइंट बच्चे को छूटे ना, और उसको कहानी के तौर पे कैसे आपको पेश किया जाता है, क्योंकि उसको कंपाइलेशन करके कहानी बना देते हैं हम लोग, मूवी की तरह बना देते हैं, ताकि लगा लड़का को जो है वो इंटरेस्टिंग लगे और ज़्यादा टाइम पीरियड तक याद रहे, ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन छूटे ना। इसका भी ध्यान रखना है, उसको इजी भी बनाना है, कोई क्वेश्चन छूट भी ना जाए, सिलेबस को भी देखना है। तो सारी चीज़ को बनाने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो I hope so इसको आप उतना ही प्यार कीजिएगा जितना मेहनत से हम लोग इसको बना रहे हैं, राइट। और आपको पूरा का पूरा ये फ्री में प्रोवाइड किया जा रहा है, तो आप फ्री में अगर प्रोवाइड किया जा रहा है तो आपका काम ये है कि आप इसको शेयर करो, इसको लाइक करो, इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्यार करो, राइट। और अगर आपको इसको ज़्यादा प्यार कीजिएगा तो इसी तरह से मैं आपको प्रोवाइड करते रहूँगा। अदरवाइज जो है सेम वाले चीज़ को मैं जब पेड कोर्स में बनाता हूँ अलग अलग अकेडमी में, तो इसी का कीमत मैं दस से लेकर बारह हज़ार तक लेता हूँ। लेकिन मेरा मानना यह है कि मैं अपने से ये चैनल को इसलिए बनाया हूँ क्योंकि सभी बच्चे को क्वालिटी कंटेंट जो वो फ्री में प्रोवाइड करें। तो I hope so इतना ही मुझे आप लोग प्यार कीजिएगा, इस कंटेंट पूरा सीरीज को आप उतना प्यार कीजिएगा और कंटेंट को ध्यान में रखते हुए आप इसको देखिएगा और अपना नोट्स बनाएगा और एग्जाम में निकाल के मुझे बताइएगा, अच्छा खुशखबरी दिएगा सर इसके चलते मेरा हेल्पफुल हुआ और एग्जाम में पैटर्न में एग्जाम मेरा निकला, राइट। तो हम लोग यहाँ पे देखने वाले आज हम लोग जैसे मैंने कहा गुप्त काल के बारे में देखेंगे, हर्षवर्धन काल के बारे में देखने वाले हैं। ओके, तो पहले मैं ये बता देता हूँ कि अभी तक हम लोग कौन कौन सा चैप्टर पढ़ चुके हैं, ताकि एक ओवरऑल मैं हमेशा जो स्टार्ट करता हूँ तो एक ओवरऑल कॉन्सेप्ट बता देता हूँ दो तीन मिनट में कि क्या क्या देखे हैं। देखो ध्यान से, हम लोग यहाँ पे आज देखने वाले हैं चैप्टर एट एंड क्लास टेन। तो पहले ये देख ले कि फिर सर क्लास और चैप्टर के बीच में क्या डिफरेंस है, अभी तक हम लोग सेवन चैप्टर क्या क्या देखे हैं। तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ चैप्टर, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिखूंगा क्लास, ठीक है, क्लास या फिर लेक्चर का बात कर रहे हैं, लेक्चर कितना आया है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे फर्स्ट जो चैप्टर आया था that is your पाषाण काल, यानी इसको बोलते हैं स्टोन एज के बारे में। इसमें आपका एक लेक्चर आया था या फिर एक क्लास आया था। पाषाण काल में हम लोग क्या देखे थे कि कैसे मानव जीवन जो है जन्म के साथ उसका काम था आखिर वो शिकार, यानी कि भटकना, घूमना फिरना, और जब भूख लगता था उसके लिए वो लोग शिकार करता था, या तो जानवर का शिकार करता था, ऑब्वियसली बात है जानवर ही मिलता उसका शिकार करके फिर फल फ्रूट वगैरह खाता था। तो दोनों के केस में उन लोगों को कुछ ना कुछ एक हथियार का जरूरत पड़ता था जिसे या तो शिकार करे या फिर फल वगैरह तोड़े, ठीक है, या तो चढ़ के चढ़ता था या फिर पत्थर मार के। तो उसी समय उन लोग यूज किया पाषाण का, यानी पत्थरों का यूज किया, चाहे वो शिकार के लिए करे या फिर फल तोड़ने के लिए पेड़ से करे। तो पाषाण को ही हम लोग बोलते हैं क्या, पाषाण को बोलते हैं इंग्लिश से स्टोन, ठीक है, तो यहीं से स्टार्ट हुआ हमारा स्टोन एज। फिर हम लोग देखें किसमें, इसमें न्यूलिथिक एज में आया, तो न्यूलिथिक एज से जो है यहाँ पे अर्बनाइजेशन हुआ, यानी धीरे धीरे जो है आग का खोज हुआ, पहिए का खोज हुआ, फिर धीरे धीरे इन लोग थोड़ा बहुत खेती वगैरह करने लगा, तो ये लोग धीरे धीरे नगर की ओर बढ़ने लगा, यानी कि नगर सभ्यता अर्बनाइजेशन होने लगा। तभी यहाँ पे कदम पड़ा इंडस वैली सिविलाइजेशन का, इंडस वैली सिविलाइजेशन का, जिसका और दो नाम है सिंधु घाटी सभ्यता के अलावा, जैसे हड़प्पा सभ्यता और कांस्य युगीन सभ्यता। सारा मैं बता दिया हूँ क्यों तीनों नाम पड़ा है वन बाय वन करके, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता देखिए कि एक नगर सभ्यता था, यहाँ पे जो है एक तरह का घर बनाया जाता था, एक तरह की ईंटों का बनाया जाता था, यहाँ के जो नलिया है वो पत्थरों से ढका जाता था। इसीलिए इस टाइम के जितने भी समकालीन सभ्यता था, चाहे वो मिस्र का सभ्यता लो, मेसोपोटामिया का सभ्यता लो, सबसे ज़्यादा ये फेमस था वर्ल्ड वाइड में, राइट। तो हम लोग देखें सिंधु घाटी सभ्यता, फिर इसका पतन क्यों हो गया, क्योंकि ये नगर सभ्यता था, इसमें भी आपका एक लेक्चर आया था, ये नगर सभ्यता था और यहाँ पे खेती बाड़ी और व्यापार करता था, ठीक है, नगरवासी लोग थे ये, राइट। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, कभी चूंकि सिंधु के, सिंधु नदी है उसके आसपास का ये समाज था, तो कभी बाढ़ आ जाने लगा, कभी सूखा होने लगा, जलवायु परिवर्तन होने लगा, तो ये जो है नगर सभ्यता फिर से जो है ग्रामीण सभ्यता में प-, मतलब कन्वर्ट हो गया। तो चूंकि ये फेमस था किसके चलते, आपके नगर सभ्यता के चलते, जब ग्रामीण हो गया तो इसका धीरे धीरे माना गया कि ये पतन हो गया, ठीक है। इसके बाद आ जाता है इसी के पतन होने पे फिर से नया जो सभ्यता बना, that is your Vedic culture या फिर वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता का दो लेक्चर आया था, क्यों, एक आपका आया था पूर्व वैदिक काल और एक आपका आया था उत्तर वैदिक काल, दोनों अलग अलग है। हम लोग क्या देखे, वैदिक लोग कहाँ से आए थे भाई, ये आर्य लोग थे, आर्य लोग थे। आर्य कहाँ से आए थे, आपके मध्य एशिया से, सेंट्रल एशिया से आए थे। सेंट्रल एशिया से फिर से उसी तरह सिंधु घाटी जो सभ्यता है उसी के आसपास, यानी सिंधु के आसपास में सबसे पहले पंजाब में आके बसे। और ये लोग चारावा थे, मतलब जो आपका गाय होता और घोड़ा होता, वो लोग चराते चराते यहाँ तक पहुँच चुके थे। तो ये एक कैसा था, ग्रामीण सभ्यता, जबकि एक जो आपके सिंधु घाटी सभ्यता ये कैसा था, नगर सभ्यता था। तो ये ग्रामीण सभ्यता पनपा और यहाँ पे गाय का बहुत ज़्यादा बोलबाला था, यानी कि गाय को सबसे ज़्यादा देवती मा-, दे, देवी माना जाता था, उसका पूजा किया जाता था। गाय जिसके पास रहता था उसको ज़्यादा ताकतवर माना जाता था, गाय के लेके युद्ध हुआ जाता था। यहाँ पे जो है फिर हम लोग आगे देखे थे कि इसमें पूर्व वैदिक काल में हम लोग ये देखे कि जब आर्य लोग आया था तो वो लोग कबीला के रूप में आया था, एक झुंड में आया था, ठीक है। और लोग कबीला, कबीला किसमें रूप में आया था, कबीला के रूप में आया था। और कबीला का एक हेड होता था जिसको बोला जाता था राजा, ठीक है। राजा जो कि कबीला का देखरेख करता था, सही गलत के बारे में, सही तरह से सुचारू रूप से काम हो रहा कि नहीं, ठीक है। और इसको हम लोग टैक्स देते थे, टैक्स देते थे यानी कर देते थे, किस रूप में, बलि के रूप में देते थे, ठीक है। बलि के रूप में हम लोग टैक्स देते थे, भाई आप देखरेख करो तो बलि के रूप में आप टैक्स लो, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे वर्ण व्यवस्था नहीं था, यानी कि कोई भी जो एक घर में जो है ब्राह्मण भी रह सकता था, क्षत्रिय भी रह सकता था, यानी कि वो जो है काम के आधार पे था, वर्ण व्यवस्था था ही नहीं, कर्म पे आधार पे था। लेकिन जब उत्तर वैदिक काल हम लोग पढ़े तो उत्तर वैदिक काल में यही देखे कि राजा जो था उसको कर देना अब बाध्यकारी होने लगा, यानी बलि के रूप में जो हम लोग कर देते थे वो देना ही पड़ने लगा। राजा जो है उपाधि लेने लगा, अपने आप को सच में राजा बनने लगा। राजा जो अब जो है, पहले राजा किसी को भी सिलेक्ट करते थे जो अच्छा काम करता था, अब जो है राजा का बेटा राजा, इसी तरह से हायरार्की चलने लगा। फिर हम लोग इसी समय देखें कि वर्ण व्यवस्था में चार भाग में बांट दिया गया जाति के आधार पर, यानी कि अब जो है जैसे सबसे पहले ब्राह्मण होता था, फिर क्षत्रिय होता था, फिर आपका वैश्य होता था और शूद्र होता था। चार भाग में जाति को बांट दिया गया, चार वर्ण व्यवस्था बना दिया गया, यानी कि अब जो है जाति के आधार पर है कास्ट को बांट दिया गया। इसके अलावा हम लोग देखें कि राजा उपाधि लेने लगा और करी, कर जो देते थे हम लोग, टैक्स देते थे वो बाध्यकारी हो गया। तो ये उत्तर वैदिक काल जो है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बन गया, पूरा जटिल समाज हो गया। यहाँ पे जो है ब्राह्मणों को, ब्राह्मणों का बोलबाला होने लगा, यानी जो चाहता था वही करता था। या वहीं पे हम लोग देखे थे कि जो महिलाएं हैं और जो निम्न दर के जो, यानी कि जो छोटे का जाति के जो लोग हैं उनके साथ गलत व्यवहार होता था, सही तरह से उन लोगों को ट्रीट नहीं किया जाता था, ठीक है। तो इसी समय पे दो संप्रदाय, लगभग चौंसठ तरह का संप्रदाय खड़ा हुआ इसके अगेंस्ट में, और वही आपका नेक्स्ट चैप्टर आ जाएगा that is your बौद्ध एवं जैन। तो बौद्ध एवं जैन जो है संप्रदाय था जो कि ये जो जटिल समाज हो गया था उसका अगेंस्ट में खड़ा हुआ, ठीक है। हमेशा होता है जब भी समाज में कोई जो है इस तरह का अत्याचार करता तो एक कोई ना कोई जो है फाइट अगेंस्ट फाइटर खड़ा होता है। तो समझ लो उसी तरह का फाइटर था, चौ, चौंसठ था, जिसमें से दो सबसे प्रमुख था, कौन, बौद्ध और जैन था। इसके बारे में हम लोग देखे थे, इसमें दो लेक्चर आपका आया था, ठीक है। ये हम लोग देखे। इसके बाद हम लोग देखे थे महाजन पद काल के बारे में। मैंने क्या कहा कि वैदिक काल में हम लोग देखे थे कि आर्य लोग जो है कबीला के रूप में आया था। तो जब ढेर सारा कबीला होने लगा ना, ढेर सारा कबीला, तो ऑब्वियसली बात है हर जगह का राजा होगा, हर जगह का राजा होगा, राजा रहेगा अपना, सोचेगा कि भाई हम ज़्यादा पावरफुल होने के लिए इस कभी इस कबीला को भी हम राज करेंगे, यहाँ भी तो क्या होगा, लड़ाई करने लगा, कंपटीशन बढ़ने लगा। क्यों कंपटीशन बढ़ने लगा? सत्ता के लिए कि हम भी इस जगह पर राज करेंगे। तो अब इस तरह से हम लोग देखे थे महाजन पद काल में सोलह महाजन पद उस समय भारत में था। कितना था? सोलह मेन बड़े बड़े महाजन पद था। अब इसमें फाइट होने लगा, लड़ाई होने लगा, और बाद में सबसे जो सबसे पावरफुल बना महाजन पद वो बना था मगध। और मगध में सबसे पहले जो राज किया वो किया हिरियक वंश। हिरियक वंश का कोर आपका किया बिंदु बिंबिसार, बिंबिसार राज किया जो कि हिरियक वंश था, ठीक है। ये हम लोग देखे थे। और फिर हम लोग देखे कि भाई बिंबिसार जो था वो आपका हिरियक वंश था। तो हिरियक वंश के बाद आया शिशुनाग वंश। कौन है आपका आया? शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश। और शिशुनाग के बाद आया नंद वंश, ठीक है, नंद वंश आया। इस तरह आगे चलते रहा। फिर हम लोग देखे आपका सिक्स चैप्टर आ जाइए। सिक्स चैप्टर हम लोग पढ़े थे किसके बारे में? मौर्य काल के बारे में, ठीक है, मौर्य साम्राज्य। तो हम लोग मौर्य अंपायर के बारे में पढ़े थे। मौर्य अंपायर हम लोग कहाँ से आ जाता? देखो अभी जस्ट मैंने कहा कि जब महाजन पद काल के बारे में पढ़े थे तो महाजन पद काल के बारे में जब नंद नंद वंश आया था तो इसका आठवां एक राजा था, आठवां राजा था, आठवां राजा जिसका नाम था धनानंद। क्या था आपका? धनानंद। तो जो धनानंद था ये धनवानों का राजकुमार कहा जाता था। और इसके बाद बहुत सारा धन वगैरह था, क्योंकि इससे पहले बहुत सारा जो है शिशुनाग वंश, नंद वंश, हर्यक वंश आ चुका था, तो धन इसके बाद अच्छा खासा संचित हो चुका था। तो इसी के टाइम पीरियड पे इसी से समकालीन था आपके चाणक्य, इसके दरबार में रहता था चाणक्य। और आपको पता है चाणक्य जो है वही जो अर्थशास्त्र लिखे हैं, तो जो चाणक्य था इसका अपमान कर देता है लड़का, यानी कि जो धनानंद है चाणक्य का अपमान कर देता है। अब चाणक्य को अपमान का बदला लेना था तो प्रतिशोध में जलते हुए अपना शिष्य बनाता है चंद्रगुप्त मौर्य को। किसको बनाता है? चंद्रगुप्त मौर्य को। और जब चंद्रगुप्त मौर्य को पूरा शिक्षा प्रदान कर देता है तो उसके पास एक विशाल सेना हो जाता है। तो फिर चंद्रगुप्त मौर्य चाणक्य के साथ मिलकर धनानंद का हत्या करके यहाँ पे मौर्य वंश को स्थापित कर देता है। यानी कि मगध पे जो है, मगध पे अब कौन आ जाता है? मगध पे, मगध पे अब आ जाता है मौर्य वंश, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य आ जाता है, मौर्य आ जाता है, वंश यहाँ पे आ जाता है। फिर हम लोग देखे थे कि चंद्रगुप्त मौर्य जो आया वो जो है जैन विधि से अपने जब उसका शासन का अंतिम टाइम आया था तो उसके राज्य में अकाल पड़ गया था, तो वो श्रवण बेलगोला चल गया था दक्षिण भारत में। और जैन विधि संलेखना विधि से यानी भूखे रख के प्राण त्याग देना, वो भूख में रख के प्राण को त्याग दिया गया था। तो पहले ऐसे राजा थे जो कि जैन विधि संलेखना विधि से अपना प्राण को त्याग दिए थे। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। फिर चंद्रगुप्त मौर्य का आया कौन? आप बेटा आया था बिंदुसार, बिंदुसार आया था। बिंदुसार भी अपने पापा की तरह फ्रेंडशिप रखा यूनानियों से। जैसे हम लोग देखे थे कि कैसे चंद्रगुप्त मौर्य जो है सेल्यूकस निकेटर को हरा के उसकी बेटी हेलेना से शादी कर लिया था और यूनान के साथ वहीं से संबंध होना स्टार्ट हो गया था। तो बिंदुसार भी उसी तरह का संबंध बनाए रखा। फिर बिंदुसार का बेटा आया अशोका, यानी अशोक। तो ये बहुत ही महान शासक था। हम लोग अशोक के बारे में देखे थे, शिलालेख के बारे में देखे थे, इसका कलिंग युद्ध के बारे में देखे थे। कलिंग युद्ध जो आपको राज्य अभिषेक के आठवें वर्ष में लड़ा गया था, उसमें हम लोग तेरह शिलालेख में तेरह तेरहवें शिलालेख तेरह शिलालेख टोटल मिला था, जिसमें तेरहवें शिलालेख में बताया गया था कि कलिंग का युद्ध के बाद वो क्या किया था, अपना युद्ध नीति को त्याग दिया था। जब मैंने कहा था कि डेढ़ लाख जो है लोगों का नरसंहार किया था, तो उसके बाद वो युद्ध नीति को त्याग किया और बौद्ध धर्म को अपना लिया था। किसको अपना लिया था? बौद्ध धर्म को अपना लिया था, ठीक है, ये चीज हम लोग देखे थे। और अशोक के बाद जो अंतिम शासक आया मौर्य वंश का, वो था बृहद्रथ। और फिर बृहद्रथ का हत्या कर कर दिया इसी का सेनापति जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग कर दिया और शुंग करके जो शुंग वंश का स्थापना कर दिया। किसका कर दिया? शुंग वंश का अपना। यहीं पे आ गया अपना सातवां चैप्टर। सातवां चैप्टर हम लोग देखे थे क्या? Post Maurya empire. Post क्या देखे थे हम लोग? Maurya empire. Post Maurya empire मतलब क्या? मौर्य एम्पायर के बाद पोस्ट मौर्य एम्पायर मतलब उत्तरी मौर्य एम्पायर, उसके बाद कौन कौन मौर्य एम्पायर में आया। इसमें जो है जब मौर्य एम्पायर खत्म हुआ तो बहुत बड़ा साम्राज्य था, खत्म होने के बाद एक वैक्यूम क्रिएट हो गया साम्राज्य में, मतलब जो है उतना बड़ा कोई पावरफुल राजा जो है किंगडम नहीं जनरेट हुआ। तो इस समय पे तीन जो है छोटा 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 किंगडम यहाँ पे जनरेट हुआ था, यानी वंश जनरेट हुआ। कौन कौन हो गया था? एक तो आपका हो गया था शुंग वंश हो गया था, शुंग, जैसे मैंने अभी जस्ट कहा कि जब चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य का शासन था, उसमें जो आपका अंतिम राजा था बृहद्रथ था, बृहद्रथ का हत्या कर देता था पुष्यमित्र शुंग जो सेनापति रहता है, और शुंग वंश का स्थापना कर देता है। तो एक आ जाता है आपका शुंग वंश, एक तरफ आपका आ जाता है कण्व वंश, और, और एक तरफ आ जाता है सातवाहन वंश। कौन आ जाता है? सातवाहन वंश। तो ये तीन तरह का वंश पड़े थे, और एक वंश आ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं कुषाण वंश, ठीक है, कुषाण वंश। तो इतने तरह के जो है उस समय पे आ गया था आपका कुषाण वंश, कुषाण वंश, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे, देखे थे शुंग वंश के बारे में, फिर पढ़े थे हम लोग कण्व वंश के बारे में, फिर इन दोनों को खत्म कौन किया? सातवाहन वंश। और सातवाहन वंश जो है 300 साल तक रा, रा, राज किया था, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखे थे कुषाण के बारे में। कुषाण भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुषाण जो था वो बहुत ही उसका पावरफुल एक राजा था कनिष्क, जिसके टाइम पीरियड में फोर्थ बौद्धिस्ट काउंसिल हुआ था, यानी कि बौद्ध संगति हुआ था, ठीक है, ओके। और कुषाण के बाद हम लोग देखे थे क्या, कनिष्क जो मेन राजा था, इसके बाद देखे थे इसी टाइम पीरियड पे भारत पे आक्रमण कर दिया था। भारत में कौन किया था? आक्रमण किया था। और आक्रमण कौन किया था? इंडो ग्रीक लोग। इंडो ग्रीक, इंडो ग्रीक मतलब कहने का मतलब क्या है? यवन शासक। यवन शासक लोग जो है यहाँ पे भारत पर आक्रमण कर दिया था, ठीक है। सो सबसे पहले यवन शासक किया, यवन शासक के बाद शक लोग भी आक्रमण कर दिया था भारत में। और शक में से एक राजा था जिसका नाम था रुद्र दमन। क्या नाम था? रुद्र दमन तृतीय। और ये अंतिम राजा था शक वंश का, और इसको खत्म उखाड़ के कौन फेंकता है? चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय इसको उखाड़ के फेंकता है। और चंद्रगुप्त द्वितीय कहाँ से आता है? यह आता है आपका गुप्त काल का। तो यहाँ पे हम लोग अब देखने वाले हैं गुप्त काल के बारे में। तो एक ओवरऑल आपका कॉन्सेप्ट हो गया कि हम लोग क्या क्या पढ़े। तो अभी तक देख लो कितना चैप्टर मैंने कहा बात किया, यहाँ पे सेवन चैप्टर तक पढ़ चुके हैं। एक आपका पाषाण काल, फिर हम लोग देखते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन, फिर वैदिक कल्चर, फिर देखे बौद्ध एंड जैन, फिर देखे थे महाजनपद काल, महाजनपद काल, फिर देखे थे मौर्य एम्पायर, फिर पोस्ट मौर्य एम्पायर। तो हम लोग इसीलिए आठवां चैप्टर पढ़ेंगे। और Class-10 क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप लेक्चर देखो, एक लेक्चर आया था पाषाण काल में, एक आया था इंडस वैली सिविलाइजेशन में, वैदिक कल्चर में दो आया था तो चार हो गया, बौद्ध एवं जैन में और दो आया था तो यहाँ पे कितना हो गया, छः हो गया, और महाजनपद काल में एक आया था तो सात हो गया, और आपका मौर्य एम्पायर में एक आया था आठ हो गया, और पोस्ट मौर्य एम्पायर में एक आया था नौ हो गया। इसलिए हम लोग यहाँ पे टेंथ क्लास देखने वाले हैं, नाइन्थ क्लास अभी तक हो चुका है, ठीक है। तो ये आपका ओवरऑल एक कॉन्सेप्ट आपको मिल गया होगा कि अभी तक हम लोग क्या क्या पढ़ें। इसलिए मैं बताता हूँ कि देखो क्या होता है, जब तक आपका जॉब ना लग जाए, जितना टाइम आप रिवीजन करोगे ना, आपके दिमाग में वो चीज़ और एक बार सेटअप हो जाता है। और जब भी आप एक बार पढ़ने के बाद उसको दूसरा बार पढ़ते हो तो दिमाग में हंड्रेड टाइम वो ज़्यादा इंटू हो जाता है, यानी कि वो ज़्यादा ईजी बनने लगता है आपके दिमाग में। और जब तक आपको जॉब ना मिल जाए तब तक ये चीज़ आपको करते रहना, रिवीजन करते रहना, थकना नहीं है कि सर मैं ये पढ़ नहीं हूँ, बार बार मैं क्यों पढ़ूँ जब मुझे आता है, ये कभी नहीं सोचना है। आपको एक बार जॉब मिल जाए उसके बाद पढ़ मत पढ़िएगा, आप अपना लाइफ को एंजॉय कीजिएगा, लेकिन जब तक जॉब ना लगे तब तक आपको पढ़ना है। अब हम लोग देखने वाले हैं गुप्त काल के बारे में। जैसे मैंने सबसे पहले कहा कि भारतीय इतिहास का स्वर्णीय काल कहा जाता है इसको, किसको? गुप्त काल को गोल्डन क्लासिक एज कहा जाता है। क्यों कहा जाता है सर, ये पहले मुझे बताइए। देखो क्या बात है, अगर आप राजनीतिक रूप से बात करेंगे या फिर कला के रूप में या समाज के रूप में या साहित्य के रूप में, हर वो दृष्टि से भारत ने स्वर्णिम काल समय देखा, एक गोल्डन टाइम देखा, क्योंकि कला के टाइप में ही बहुत ज़्यादा विकास मतलब विकास हुआ था इस टाइम पे, समाज भी बहुत ज़्यादा विकास हुआ था, साहित्य वगैरह बहुत सारा विकास हुआ था, इसके अलावा राजनीतिक रूप से भी बहुत सारा विकास हुआ था। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे फोटो में देख रहे हो, देख रहे हो यहाँ पे कौन है, आर्यभट्ट है। इसी टाइम पीरियड में आर्यभट्ट थे, जो आपको पता है कि ये शून्य का खोज किए थे, डिस्कवरी किए थे जीरो का। इसके अलावा यही जो थे बताए थे कि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर घूमती है और सूर्य की परिक्रमा करता है, यही बताए थे। आपको पता है कालिदास बहुत ही फेमस राइटर हैं, ठीक है, महान कवि हैं, तो ये भी किसी के टाइम पीरियड में, गुप्त टाइम पीरियड में आए थे। धन्वंतरी जिसको चिकित्सा का भगवान कहा जाता है, ये भी इसी टाइम पीरियड में आए थे। इसके अलावे जो मंदिर निर्माण की कला है, जैसे आप देखेंगे ये उत्तर भारत में बनता है, इस टाइप का उत्तर भारत में कहाँ बनता है, उत्तर में बनता है, उत्तर भारत में बनता है, तो इसको बोलते हैं हम लोग नागर शैली। ये जो आप देख रहे हैं द्रविड़ शैली, ये बनता है दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत में। तो नागर शैली हो गया, द्रविड़ शैली हो गया, और दोनों के बीच में कंपाइलेशन करके आ जाता है जिसको बोलते हैं वेसर शैली। तो यानी न, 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 जो मंदिर निर्माण की कला है ये भी कहाँ से स्टार्ट हुआ था, आपके गुप्त काल से स्टार्ट हुआ था, यानी इसी समय इसका विकास हुआ था। फिर बात करेंगे यहाँ पे देख रहे हो मूर्ति बनाया जा रहा है कि मूर्ति निर्माण की जो कला है, विकास है और प्रचलन है, यहीं से ज़्यादा आया था। इससे पहले उतना नहीं था, बहुत ही कम बनाया जाता था, लेकिन इस समय प्रचलन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, हर कोई जो है मूर्ति वगैरह बनाने लगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे स्टार्ट होता है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख रहे हो ये किसका फिगर, आप ध्यान से देखो तो ये ह्वेनसांग है, जो कि एक चीनी जो है बौद्ध जो है चीनी बौद्ध भिक्षु था, जो कि यहाँ पे क्यों आया था, यहाँ पे आया था आपके बौद्ध से रिलेटेड जो है वो सारे चीज़ को इकट्ठा करने के लिए, उसका ग्रंथ वगैरह को इकट्ठा करने के लिए। तो ये भी जो हर्षवर्धन काल में आया था, तो ये गुप्ता के टाइम पीरियड में। उसके अलावा जो ह्वेनसांग के अलावा एक आपका बहुत ही फाहियान इंपॉर्टेंट है, वो भी आपके चीनी थे, तो वो भी इसी टाइम पे आए थे और वो बताया था कि यू जो मध्य प्रदेश है वो ब्राह्मणों का देश है। तो दोनों इसी टाइम पीरियड में। आप देख लो यहाँ पे विदेशियों का यहाँ पे जो है आगमन होता है ज्ञान के लिए। इसके अलावा जो है आर्यभट्ट ले लो, धन्वंतरी ले लो, जो आपके महाकवि कालिदास है इसी टाइम पीरियड में थे। इसके अलावे नगर शैली, द्रविड़ शैली इसी समय पे, या फिर वेसर शैली यानी मंदिर निर्माण की कला हो गया, मूर्ति मूर्ति निर्माण की कला हो गया, इसी समय इसका भी विकास हुआ था। अजंता केव इतना फेमस जो अजंता केव है जो महाराष्ट्र में बनाया गया है, गुफा नंबर 16, 17 और 19 गुप्त पीरियड में ही बनाया गया था अजंता केव, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आप देखोगे सबसे इंपॉर्टेंट नालंदा विश्वविद्यालय, जो कि आगे चलकर जो है बौद्ध का यहाँ पे सबसे फेमस जो है शिक्षा प्रदान करने का जगह बन गया। ये भी कहाँ पे है आपके मगध, जो कि बिहार अभी के टाइम पीरियड में बिहार में राजगीर पे है, उस टाइम पीरियड में आपका मगध कहा जाता था। तो नालंदा विश्वविद्यालय का स्थापना भी इसी टाइम पीरियड में हुआ था, जो कि किया गया था कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा।
इसके अलावा इसी टाइम पीरियड में जो है गोल्ड तरह के सिक्के चलने लगे, सिल्वर तरह के सिक्के चलने लगे, ठीक है, डिफरेंट तरह के सिक्के चलने लगे थे। और सबसे ज़्यादा सिक्के इसी टाइम पीरियड में चला था गोल्डन सिक्के, ठीक है, सोने के सिक्के। अलग अलग सिक्के का अलग अलग पहचान हुआ करता था। उसके बाद देखेंगे हर्षवर्धन काल के बारे में, हर्षवर्धन कैसे जो है एक प्रमुख जो है साहित्यकार सम्राट था, जो कि जैसे कि नागनाथ हो गया, रत्नावली हो गया, प्रियदर्शनी हो गया, ये सारा का लेखक ये खुद थे। तो ये सारे चीज़ के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर पढ़ेंगे गुप्त का काल का जितना भी वंश है, जैसे सबसे पहले आपका कौन आया था, चंद्रगुप्त आया था, फिर आया था आपका समुद्रगुप्त आया था, फिर पढ़ेंगे हम लोग विक्रमादित्य के बारे में, जिसको कहा जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय का ही उपाधि लिए थे। फिर कुमार गुप्त के बारे में, जिसको हम लोग को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, फिर स्कंद गुप्त के बारे में, फिर कुमार गुप्त तृतीय के बारे में, ये अंतिम था, ठीक है। तो हम लोग वन बाय वन करके सारे चीज़ को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और मैं सारा फिगर इसलिए लाया हूँ कि जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ होगा आपको बताने का फिगर वाइज वो मैं आपको समझाऊंगा। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे अभी तो एक ओवरऑल आपको बताया, यहाँ पे बहुत सारे चीज़ को मैं जब बताऊँगा तब यहाँ पे आपको बताऊँगा, क्योंकि यहाँ पे आप सिक्कों में देखोगे, जब यहाँ पे एक चीज़ अब मैं आपको कॉमन बताता हूँ कि जब स्टार्टिंग हुआ था ना गुप्त काल, जैसे चंद्रगुप्त प्रथम आया था या फिर समुद्रगुप्त आया था, तो उस टाइम पीरियड में जो है, जैसे देखो समुद्रगुप्त को कहा जाता है क्या कि वो जो थे कविराज थे और उसके सिक्के में जो है वीणा बजाते हुए पाया गया। तो आप यहाँ पे देखो समुद्रगुप्त का, आप यहाँ पे देखो वीणा बजाते हुए, देखो वीणा बजाया जा रहा है, यानी कि कुछ वीणा बजाते हुए इसे पाया जाता है कि मतलब अंदाजा लगाया गया कि इसके बाद एक समुद्र सेना था, बहुत बड़ा समुद्र सेना था। और ऑब्वियसली बात है कि जो समुद्रगुप्त है इसको कहा जाता है नेपोलियन ऑफ इंडिया। तो कब कहा जाएगा नेपोलियन ऑफ इंडिया? जब पूरा भारत को, संपूर्ण भारत को जीता था। ये उत्तर भारत और दक्षिण भारत, उत्तर भारत का नौ राजा को हराया था और दक्षिण भारत के बारह राजाओं को हराया था, उतना राजा को हरा के यानी उतना को अपने अंडर में ले लिया था। तो ऑब्वियसली बात है इसके पास बड़ा सेना होगा, तो इसी से इसके सिक्का से ही पता चलता है। फिर हम लोग देखे थे कि कैसे जो है समुद्रगुप्त के टाइम जो है गरुड़ वगैरह था। बगल में देखो यहाँ पे गरुड़ का यहाँ पे चिन्ह होगा, यहाँ पे ब्लैक से देखो गरुड़ का चिन्ह है। लेकिन जब आया था कुमार गुप्त प्रथम का टाइम, तो गरुड़ का हटा के यहाँ पे रख दिया था मोर का निशान। देखो यहाँ पे मोर जैसा यहाँ पे आपको मिलेगा, मोर जैसा, देखो यहाँ पे मोर जैसा है। तो ये क्या किया था, सिक्के में गरुड़ को हटा के मोर छपवाना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। उसी टाइम पीरियड में देखो यहाँ पे आपको गरुड़ दिखेगा। ये टाइम पीरियड है जब आपका समुद्र चंद्र चंद्रगुप्त प्रथम था या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय था या फिर कुमारगुप्त था, तब का टाइम पीरियड है। लेकिन जब कुमारगुप्त प्रथम आ गया था तो यहाँ पे हम लोग ये गरुड़ से आ गया था मोर की ओर। तो सर सारे वो कलेक्ट को सोचिए, ये सारे सिक्के को कलेक्ट करना is very difficult, one by one करके सारे चीज़ को कलेक्ट किया गया है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग क्लास को जब स्टार्ट करेंगे उस टाइम पीरियड में सारे फोटो को मैं वन बाय वन करके सारे चीज़ को आपको बताते चलूंगा। डिफरेंट टाइप का यहाँ पे कॉइन भी हम लोग को देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे अगर मैं कॉइन भी बता दूं तो गुप्त एम्पायर में सबसे पहले किंग जो हॉर्समैन रहता था, यानी कि घोड़ा रहता था और किंग को दिखाया जाता था, ठीक है। ये आपका ऑब्जर्वर साइड है, जैसे अभी के टाइम पे टेल एंड हेड होता है, हेड एंड टेल होता है ना, उसी तरह ऑब्जर्वर साइड होता था और एक रिसीवर साइड हो जाता था। तो एक रहता था किंग, और, और घोड़ा के साथ। दूसरा रहता था लायन के साथ, ठीक है, किसके साथ रहता था? लायन के साथ रहता था, शेर के साथ रहता था। तीसरा रहता था क्वीन के साथ और किंग के साथ। इसके बाद रहता था fan tail peacock. Peacock means क्या हो जाता है आपका? मोर होता है। फैन टेल मीन्स एक बर्ड होता है, चिड़िया होता है। तो चिड़िया देखो यहाँ पे मोर आपको दिखाई दे रहा होगा, मोर रहता था और फैन टेल यानी कि चिड़िया की तरफ जो मोर रहता था वो चिड़िया की तरह दिखाया जाता था, ठीक है। ये सारे चीज़ के बाद हम लोग यहाँ पे देखेंगे। और स्लेयर मीन्स होता है खतरनाक शेर के का मुख यहाँ पे दिखाया जाता था। तो ये डिफरेंट तरह का जो है आपको, आपको मिलेगा क्या कॉइन मिलेगा गुप्त काल में। कौन कौन सा? एक बात की हम लोग हॉर्स का, घोड़ा और राजा का एक बात किए थे, राजा को दिखाता था शेर की तरह, बहुत ही ताकतवर शेर की तरह। उसके बाद दिखाता था राजा और रानी को दिखाया जाता था, और पीकॉक का बर्ड की तरह, पीकॉक बर्ड को दिखाया जाता था, ठीक है, यानी कि पक्षी को दिखाया जाता था। चलिए अब हम लोग चलते हैं, कहानी को स्टार्ट करते हैं वन बाय वन करके स्टार्टिंग। और ये जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास, इसको थोड़ा सा आपको लंबा देना पड़ेगा हमको टाइम, क्योंकि इसको मैं किसी भी चीज़ को पॉइंट को मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं ट्राई करूंगा हर वो पॉइंट को आपको बताऊं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे हेडलाइन दे देते हैं गुप्त काल। हम लोग गुप्त एंड हर्षवर्धन पढ़ेंगे, बट सबसे पहले हम लोग देखेंगे गुप्त काल के बारे में, ठीक है। ओके, now हम लोग क्या देखे थे इससे पहले कि कुषाण आया था, कुषाण के बाद ही थोड़ा बहुत उथल पुथल मच गया था, यानी कि राजनीतिक शून्यता देखने मिला था भारत में। उसी टाइम पीरियड में भारत में जो है तीन शक्ति उदय हुआ था, और जिसमें से सबसे सर्वोच्च कौन हुआ? गुप्त काल हुआ, यानी कि गुप्त लोग हुआ। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे सबसे पहले कुषाण, कुषाणों के बाद फिर से राजनीतिक शून्यता की तरफ भारत बढ़ने लगा, भारत या फिर बढ़ रहा था, बढ़ रहा था। इसी समय पे, इसी समय भारत में, या फिर यहाँ लिखो भारत, इसी समय उत्तर भारत, उत्तर भारत व दक्कन कहा जाता था उस समय, ठीक है। तो दक्कन में, दक्कन में तीन शक्ति का उदय होता है, तीन शक्तियों का उदय होता है। और ये शक्ति कौन कौन सा था? तो देखो ये मान लो है, हम लोग अगर उत्तर में बात करेंगे, ठीक है, दक्षिण में बात करेंगे, दक्कन जिसको बोलते थे, तो दक्कन में जो शासक था या वंश था वो था वाकाटक। क्या था? वाकाटक, ठीक है। अगर हम लोग बात करेंगे पश्चिम में, तो पश्चिम में जो शासक था वो था नाग शक्ति, पश्चिम में नाग शक्ति, नाग शक्ति। एंड पूरब में जो इस पार्ट में पूरा पूरा पार्ट में था, पूरब में, पूर्व में था हम लोग का गुप्त। पूर्व में कौन था? गुप्त लोग था, ठीक है। ये चीज़ समझ गए हम लोग क्या पढ़े थे, हम लोग देखे थे ना, इससे पहले भी आपको याद होगा कि जब आपका मौर्य एम्पायर आया था, मौर्य आया था, मौर्य काल, जो कि चाणक्य के हेल्प से चंद्रगुप्त मौर्य स्थापित किया था मगध पे, तो मौर्य काल के बाद भी हम लोग देखे थे जब ये खत्म हो गया था, बृहद्रथ का हत्या कर दिया था, पुष्यमित्र शुंग और शुंग वंश लाया था, तो शुंग वंश, कर्ण वंश, ये सब जो है पॉलिटिकल ड्रामा चल रहा था, मतलब कोई जो है ढंग का उतना वंश बड़ा नहीं था जो कि चला रहा था ढंग से समाज को, ठीक है। बाद में ये सारे चीज़ को पॉलिटिकल ड्रामा को जो है, या फिर बोल सकते हो पॉलिटिकल जो डिसबैलेंस चल रहा था, इसको कौन बैलेंस में लाया था, एक बड़ा साम्राज्य को कौन स्थापित किया, किया सातवाहन वंश, सातवाहन वंश। और उसके बाद फिर से थोड़ा बहुत डिसबैलेंस हुआ, फिर आया कुषाण लोग, और कुषाण के बाद फिर से थोड़ा बहुत डिसबैलेंस हुआ, इसके बाद इस चीज़ को जो है स्टेबल को लाया, इसको स्टेबल लाया हमारे आपके गुप्त लोग, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो वा-, वाकाटक है या प-, नाग शक्ति, इस समय उस समय विकसित कर रहा था, लेकिन जो बड़ा शक्ति उभर के आया वो आया था मेरा गुप्त, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट है कि मैंने कहा था कि गुप्त काल जो है वो क्या कहा जाता है, स्वर्णीय काल कहा जाता है, क्लासिक गोल्डन एज कहा जाता है। क्यों? क्योंकि भारतीय इतिहास के में, में स्वर्णीय काल देखा है, यानी कि राजनीतिक रूप से बोलो या कला के रूप में या साहित्य के रूप में या समाज के रूप में, भारत में अ, गुप्त काल के टाइम पीरियड में एक स्वर्णीय समय देखा है। सभी का विकास बहुत ज़्यादा हुआ है, हर वो दृष्टिकोण से, समाज के दृष्टिकोण से, कला के दृष्टिकोण से, राजनीति के दृष्टिकोण से या साहित्य के दृष्टिकोण से मैक्सिमम जो विकास हुआ था वो गुप्त टाइम पीरियड में हुआ था, जिसके चलते गुप्त काल को, गुप्त काल को इतिहासकार, इतिहासकारों ने भारत का स्वर्णिम काल कहा है, स्वर्णिम काल कहा है, ठीक है। इस चीज़ का आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ओके। स्वर्णिम काल, गुप्त इधर हो गया, इधर वाकाटक हो गया और यहाँ पे नाग शक्ति हो गया। नाउ अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे किसके बारे में, गुप्ता के बारे में हम लोग स्टार्ट कर दिए। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन आपको ये पूछना चाहिए कि सर गुप्त लोग थे कौन? क्या इन लोग जो है कुषाण के ही, जैसे कि कुषाण, जब कुषाण के बाद ही तो ये आए थे ना, तो क्या सर ये कुषाण के जब खत्म हुआ था कुषाण वंश से, तो क्या उसी का कोई वंशज है या फिर कोई और है, कहाँ से आया था? जैसे हम लोग देखे थे कुषाण कहाँ से थे, चीन के समवर्ती जो एरिया है वहीं से एक कबीला था हयूची कबीला, उसी में जब विभक्त हो गया था उसी कबीला, एक कबीला जो शाखा है वो भारत आ गया था। उसके बाद कुषाण लोग यहाँ पे राज किया था। तो सर क्या ये कुषाण के ही वंशज थे या फिर कौन थे, ये है कौन आखिर? तो सबसे पहला क्वेश्चन आपको ये बनता है कि सर ये कौन है। एक सेकंड, सबसे पहले क्वेश्चन क्या बनता है कि भाई कौन थे गुप्त, कौन थे गुप्त? सबसे पहला क्वेश्चन तो आपको ये आता है, ठीक है। और ये कौन कहने का मतलब क्या, हम लोग किस चीज़ का पता करना चाह रहे हैं? हम लोग जाति का पता करना चाह रहे हैं कि जाति इनका क्या है, ठीक है। क्या वो ब्राह्मण थे, ब्राह्मण धर्म से थे, क्या वो बौद्ध थे, क्या वो जैनी थे, क्या थे, वो चीज़ के बारे में देखेंगे। एंड सेकंड हम लोग ये देखेंगे कि सर ये जो गुप्त थे इसके वंश के संस्थापक कौन थे, यानी कि यहाँ पे बात करेंगे कि इस वंश का संस्थापक कौन था ये बताइए, संस्थापक कौन था उसको भी बताइए, राइट। तो चलिए हम लोग देखते हैं। जब इस चीज़ का हम लोग स्टडी कर रहे थे कि भाई क-, पता कर रहे थे गुप्त कौन थे, तो इतिहासकार ये पता किया कि संभवतः माना जाता है कि इन लोग कुषाण के सामंत थे। इन लोग क्या थे, और संभवतः फिक्स नहीं है, लेकिन ये मा-, दावा किया गया है कि संभवतः जो है मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी ये है कि ये कुषाणों, कुषाण लोग के सामंत थे। अब क्या होता है सामंत, देखो सामंत क्या होता है ना कि राजा के बहुत ही करीबी रहता था, एक वफादार रहता था। इसका काम क्या रहता था, इसका काम रहता था कि राजा का एक अधिकारी की तरह काम करके कर वगैरह जो है वो राज्य से हासिल करके राजा को देना, ठीक है। और ये जो है ये निम्न व-, स्तर का दास रहता था या फिर किसान हो सकता था, कोई भी सामंत हो सकता था। और ये जब बन जाता था किसान का, जैसे सामंत जब बन जाता था, राजा का वफादार बन जाता था, तो अपने क्षेत्र में ये राजा की तरह ट्रीट करता था, अपने क्षेत्र में राजा की तरह या फिर सरदार की तरह हुआ करता था, तो वो होता था सामंत। तो माना जाता है, संभवतः ये माना जाता है कि ये कौन थे, कुषाणों के सामंत थे। अब अगर हम लोग जाति का बात करेंगे तो जाति का पता करते करते हम लोग एक जगह पे पहुंचे जो था प्रभावती गुप्ता। कौन है? प्रभावती गुप्ता। और ये प्रभावती गुप्ता और कोई नहीं, चंद्रगुप्त की पुत्री थी। ये कौन है? चंद्रगुप्त की पुत्री। तो जब प्रभावती गुप्ता का पूना का ताम्रपत्र मिला था, ताम्रपत्र मिला था, तो ये कौन है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये आपकी है चंद्रगुप्त की पुत्री। ये हम क्यों बता रहे हैं, क्योंकि हमको जाति पता करना है। तो यहाँ पे जैसे हम देखेंगे कि क्योंकि उस टाइम पीरियड में जो वाकाटक नरेश था, ठीक है, जो द-, दक्कन में राज करता था, यहाँ पे मैंने कहा था दक्कन में राज करता वाकाटक, तो वाकाटक नरेश जो है रुद्र सिंह द्वितीय के साथ शादी हुआ था प्रभावती गुप्ता का। और आपको पता है कि अभी भी हम लोग का क्या होता है कि टाइटल जो जुड़ता है वाइफ का, वो जुड़ता है किसके नाम पे, हस्बैंड के नाम पे जुड़ता है। तो हम लोग पता करना चाह रहे हैं कि ये जो गुप्ता लगा है टाइटल इसका, क्या वो उसके हस्बैंड के नाम पे लगा था, उस चीज़ का पता करने के लिए करते हैं यहाँ पे पता किए। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे क्या पता चला कि प्रभावती गुप्ता का जो विवाह है, इसका विवाह वाकाटक नरेश नरेश, जिसका नाम है रुद्र सिंह द्वितीय, इसके साथ होता है, ठीक है, के साथ हुआ था। बट आपको पता होगा कि मैंने पहले बता दिया था कि जो रुद्र सिंह थे, इसका जो मैं अगर गोत्र का बात करूंगा तो ये विष्णु वैष्णव धर्म के थे, तो ये तो थे वैष्णव के, ठीक है, ये आपके थे विष्णु वृद्धि के। यहाँ पे मैं अच्छा से लिख देता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी हम लोग पता कर रहे हैं कि आखिर ये थे कौन। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, ये थे आपके, एक सेकंड थोड़ा सा शार्प कर लेता हूँ, वैष्णो वृद्धि गोत्र का था। तो ये तो चीज़ क्लियर हो गया कि सर ये तो वैष्णव धर्म के थे और यहाँ पे गुप्ता है। तो हम लोग गुप्त क्यों पकड़े यहाँ पे, क्योंकि देखो गुप्ता और गुप्त में थोड़ा बहुत तो अंतर होना चाहिए, ठीक है। गुप्त काल इन लोग हर कोई क्या है, लेकिन जैसे हम लोग पढ़ेंगे कोई भी का एक बार, जैसे कुमार गुप्त, स्कंद गुप्त, समुद्र गुप्त, तो सब में गुप्त आ रहा है। तो यहाँ पे चूंकि प्रभावती गुप्ता है, ये थोड़ा सा गुप्त हम लिख दिए, ये क्या है, गुप्ता है। तो हम लोग देखिए भाई गुप्त और गुप्ता में क्या कोई कनेक्शन है, तो ये चीज़ पता चल गया कि नहीं, इसके वाई जो हस्बैंड जिसका था, यानी कि इसका हस्बैंड था रुद्र सिंह द्वितीय, जो कि वाकाटक नरेश है, ये तो थे वैष्णव धर्म के, और वैष्णव धर्म इन लोग सिंह लिखा था, तो गुप्त तो यहाँ से आया नहीं है। तो ये भी हो सकता है कि ये अपना टाइटल चेंज ना की हो और अपना जो नाम है वो पिता के नाम से ही था, क्योंकि चंद्रगुप्त, तो हो सकता है कि चंद्रगुप्त से आया होगा। तो दूसरा ये अनुमान लगाया जाता है कि संभवतः जो है, संभवतः संभवतः यह गोत्र जो है इसके पिता का है, इसके पिता का था, और पिता यानी चंद्रगुप्त। और मुझे ये कंफर्म आप लोग को ये पता है कि चंद्रगुप्त मौर्य उन लोग ब्राह्मण थे, तो कंफर्म ये हो गया कि इन लोग क्या थे, ब्राह्मण थे। और जो इतिहासकार है, मैक्सिमम इतिहासकार ये प्रूव करते हैं और बहुत ज़्यादा उन लोग मानते हैं कि जो गुप्त लोग थे वो ब्राह्मण ही थे, ठीक है। तो यहाँ से भी पता चल गया कि ये कैसे थे, इन लोग ब्राह्मण थे। किसका मानना था, ये इतिहासकारों का मानना है। इतिहासकारों क्या बोला, उन लोग का ये कहना है कि ये क्या थे, ब्राह्मण थे गुप्त लोग, ठीक है। तो दो चीज़ से पता चला कि भाई प्रभावती गुप्ता जो थी वो गुप्ता जो टाइटल उसके पिता से आया था और वो ब्राह्मण थे, तो ये इसी टाइम पीरियड में ताम्रपत्र मिला था, तो ये पता चलता है कि इन लोग भी क्या थे, मेरा ब्राह्मण थे। अब आ जाता है इसके वंश के बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि वंश का संस्थापक कौन था। तो इस वंश के संस्था-, संस्थापक का अगर बात करें तो ये थे श्रीगुप्त। कौन थे, श्रीगुप्त थे। लेकिन इसके बाद जो है, बाद में यहाँ लिखो आप लोग, बाद में फिर घटोत्कच राजा बना था, शासक बना था। कौन बना था? घटोत्कच, घटोत्कच शासक बना बना। लेकिन ये तो बात है नॉर्मली कहा जाता है, लेकिन अब दूसरा इसमें और एक फंडा आ जाता है जो कि इंटरेस्टिंग है। ये तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इसका जो है संस्थापक किसको माना जाता है? श्रीगुप्त को। अगर आपसे पूछे कि जो आपके गुप्त वंश है, ठीक है, गुप्त काल है, उसका संस्थापक कौन है, तो श्रीगुप्त है। बट लेकिन अगर हम लोग बात करेंगे गुप्तावली, एक वंशावली होता है, हर कास्ट का एक वंशावली हो जाता है, ठीक है। तो गुप्ता का, गुप्त लोग का अगर वंशावली हम लोग देखेंगे तो यहाँ से ये पता चलता है कि जो पहला राजा बना था वो चंद्रगुप्त प्रथम बना था, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम बना था, फिर उसके बाद बना था समुद्रगुप्त वगैरह बना था। तो यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे अकॉर्डिंग टू, या फिर यहाँ लिखेंगे हम लोग गुप्तों का वंशावली देखेंगे तो वहाँ पे कहीं भी जो है श्रीगुप्त का बात नहीं होता, ना ही घटोत्कच का होता है। तो अगर हम लोग एक तो ये हो गया एक चीज़ यहाँ पे जब हम लोग देखते हैं, जब गुप्तों का हम लोग वंशावली मिलती है तो उससे हम लोग को क्या पता चलता है, जैसे कि वंशावली का अगर बात करेंगे तो एक मिलता है आपका समुद्रगुप्त का, समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग स्तंभ बोलो या फिर प्रशस्ति बोलो, ठीक है। इसके बाद मिलता है आपका कुमार गुप्त का, कुमार गुप्त का विल्सड अभिलेख, विल्सड अभिलेख। इसके अलावा और एक का मिलता है that is your Skandagupta का, स्कंदगुप्त का भीतर स्तंभ अभिलेख या भीतरी स्तंभ अभिलेख। और ये सारे चीज़ से, ये सभी चीज़ से ये पता चलता है कि जो आपके प्रथम राजा थे वो चंद्रगुप्त प्रथम थे। तो इससे क्या पता चलता है कि चंद्रगुप्त प्रथम सबसे पहला शासक गुप्तों का था, गुप्तों में था। और ये कहाँ से पता चल रहा है? ये मिला मुझे अभिलेखों से, अभिलेखों के अनुसार, ठीक है। तो यहाँ से देखो कितना यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट है, कुछ थोड़ा गुप्त के स्टार्टिंग में कॉन्फ्लिक्ट है, जब इन लोग को हम लोग पता करते हैं कि कौन है, उसमें थोड़ा बहुत कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है। तो यहाँ से मुझे क्या क्या पता चला, पहली बात कि सर हम लोग देखे थे जब कुषाण जब खत्म हुए थे तो कुषाण खत्म होने के बाद यहाँ पे जो है शून्यता आ गया था, यानी पॉलिटिकल जो है वो डिसबैलेंस हो गया था। उस समय पे पश्चिम में नागशक्ति, उत्तर में दक्कन में वाकाटक और पूर्व में गुप्त लोग पैदा हुआ था, जिसमें सबसे पावरफुल हुआ गुप्त लोग। फिर हम लोग जब गुप्त लोग का पता किए कि गुप्त लोग इतिहासकार को कहा जाता है कि ये लोग जो है स्वर्णिम काल कहा जाता है। इस टाइम पीरियड में कला, साहित्य, समाज वगैरह में बहुत सारा हम लोग देखे थे विकास हुआ था।
अगर हम लोग पता करना चाहें कि गुप्त लोग कौन है, तो पहला बात हम लोग देखें इन लोग सामंत थे। सामंत मीन्स क्या होता है, राजा के करीबी था जो कर वगैरह टैक्स वगैरह लाता था और उसके वफादार होता था, ठीक है। फिर हम लोग देखें कि भाई लोग जाति कौन सा था, तो इसी टाइम पीरियड में प्रभावती गुप्ता का पुनः ताम्रपत्र मिला था और इससे ये पता चलता है कि जो इसकी गुप्ता गुप्त है, इसका टाइटल जो है ये दो जगह से आ सकता है, या तो इसका पापा का हो सकता है, पिता का हो सकता है। दूसरा चीज़ जिससे शादी होता है, शादी हुआ था इसका रुद्र सिंह द्वितीय से और वो वैष्णो धर्म का था, तो वो तो हुआ नहीं। It means पता चलता है कि इसके पिता का था और पिता चूंकि पता चंद्रगुप्त की पुत्री है और चंद्रगुप्त थे वो ब्राह्मण थे, तो ये प्रूफ हो गया कि इन लोग कैसे थे, ये ब्राह्मण थे, ठीक है। ओके, संभवतः माना जाता है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं है क्योंकि स्टडी हम लोग करते हैं। इसके बाद हम लोग देखे थे इसके संस्थापक के बारे में, संस्थापक माना जाता है श्रीगुप्त को, ठीक है, और ये आपका आंसर भी लगाना है, याद रखिएगा। लेकिन और इसके बाद माना जाता है कि फिर घटोत्कच शासक बना था। लेकिन अगर हम लोग देखेंगे अभिलेखों के बारे में, यानी कि जो भी आपका वंशावली देखेंगे गुप्त का, उस बेसिस में देखेंगे, जैसे समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति बात करेंगे, कुमारगुप्त का बात करेंगे विल्सड अभिलेख, या फिर स्कंदगुप्त का बात करेंगे भीतर स्तंभ अभिलेख, यहाँ से पता चलता है कि जो पहला किंग बना था, यानी पहला जो शासक बना था चंद्रगुप्त का, मतलब चंद्रगुप्त सॉरी गुप्त काल में, वो सबसे पहले बना था चंद्रगुप्त प्रथम। कौन पढ़ेंगे? चंद्रगुप्त प्रथम। तो ये सारे हम लोग किसके बारे में बोले, अभिलेखों के अनुसार पे हम लोग यहाँ पे बात की हम लोग। तब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में कि वो कितना इंपॉर्टेंट था। अब हम लोग देखेंगे गुप्त काल के सारे शासकों के बारे में वन बाय वन करके। जो प्रथम शासक गुप्त काल का आया था वो था चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम। और हम लोग देखे भी थे गुप्त काल का जो वंशावली है उसके अनुसार जो पहला किंग था, पहला शासक था, वो चंद्रगुप्त प्रथम ही है, ठीक है। और इसका टाइम पीरियड स्टार्ट होता है 319 ईस्वी से लेकर 335 ईस्वी तक, जब तक कि इसका पुत्र नहीं आ जाता इसके बाद, यानी 335 ईस्वी के बाद इसका पुत्र समुद्रगुप्त आ जाता है, जो कि भारत का नेपोलियन उसको कहा जाता है, ठीक है, ओके। अब देखो, अगर आपसे ये बोल जाए कि भाई जो गुप्त काल है उसका संस्थापक कौन है, तो श्रीगुप्त होगा, और श्रीगुप्त के बाद जो अगला शासक बना था वो घटोत्कच बना था। लेकिन अगर आपसे ये बोला जाए कि जो गुप्त काल का वंशावली है उसके अनुसार सबसे पहला शासक कौन था, और चंद्रगुप्त प्रथम, और यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपको सिर्फ वहां से यही पूछेगा कि संस्थापक कौन है बस, और ज़्यादा से ज़्यादा कि श्रीगुप्त के बाद कौन आया था। लेकिन अगर गुप्त काल के वंशावली के अनुसार देखें तो सबसे पहले बना था चंद्रगुप्त प्रथम, तो ये महान शासक भी था, और इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन बहुत ज़्यादा भर भर के पूछा जाता है एसएससी में, रेलवे या फिर बैंकिंग में। तो चलिए इसको स्टार्टिंग हम लोग करते हैं, सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। सबसे पहली बात, ये उपाधि जो लिया था वो महाराजा धीराज लिया था, तो यहाँ लिखेंगे इसकी उपाधि जो थी, उपाधि मीन्स टाइटल, ठीक है, सबका, जैसे हम लोग पढ़ेंगे चंद्रगुप्त प्रथम, फिर पढ़ेंगे समुद्रगुप्त, फिर पढ़ेंगे आपका स्कंदगुप्त, फिर पढ़ेंगे कुमारगुप्त, सब कोई जो है एक टाइटल लिया था, इसलिए टाइटल जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं लास्ट में जो है रिकेप करा दूंगा सबका कि क्या क्या टाइटल किससे कनेक्टेड है। तो इसकी उपाधि जो थी, टाइटल थी, वो क्या था, महाराजा जी धीराज, ये इसका टाइटल था। और, और एक इम्पोर्टेंट है इसका, पहला चीज़ तो उपाधि हो गया, दूसरा चीज़ हो गया कि इसने वर्ष 319 या 20 ईस्वी में गुप्त संवत स्थापित किया था। गुप्त संवत प्रारंभ करवाया, प्रारंभ करवाए, इसके लिए भी बहुत फेमस हो गए थे, ठीक है। क्या स्थापित स्टार्ट कराया? गुप्त संवत। और आपको ये चीज़ याद होगा कि इससे पहले जो है शक संवत स्थापित कौन किया था, प्रारंभ करवाया था कनिष्क ने। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है एसएससी में बहुत ज़्यादा कि यहाँ पे आपको बोलेगा कि गुप्त संवत और शक संवत के बीच में कितना का अंतर है, तो आपको बोलेगा यहाँ लिखना है आपको गुप्त संवत व शक संवत के मध्य 241 वर्षों का अंतर है, वर्षों का अंतर, ठीक है। मैं आपको अगर रिवीजन करा दूंगा कि शक संवत को कौन स्टार्ट किया था, तो कनिष्क किया था, जो कि कुषाण वंश का महानतम शासक था, ने शुरू किया था, शुरू किया था। और कब किया था? 78 ईस्वी में, ठीक है, ईस्वी में। और देखिए अगर हम लोग 78 में अगर हम लोग 241 जोड़ देंगे तो आपको 319 मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट यहाँ से क्या आ गया कि गुप्त संवत और शक संवत के बीच में 241 वर्ष का अंतर है। और शक संवत को कनिष्क स्टार्ट किया था, गुप्त संवत को कौन स्टार्ट किया था? आपके चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। इंपॉर्टेंट पहला तो ये फैक्ट हो गया इनका। इनका सेकंड नंबर में चीज़ ये है कि ये जो थे एक गणराज था लिच्छवी, उसके राजकुमारी से शादी किए थे। तो यहाँ आ जाता सेकंड कि इसने लिच्छवी, एक गणराज था लिच्छवी, ठीक है, तो इसके राजकुमारी जिनका नाम था कुमार देवी, कुमार देवी से विवाह किया था। और यही कुमार देवी का बेटा पुत्र होता है समुद्रगुप्त, ठीक है, जो कि भारत को जीता था, इसीलिए इसको बोला जाता है अधिकतर भारत को उत्तर भारत भी, उत्तर भारत के 9 राजा का जीता था और दक्षिण भारत के 12 राजा को हराया था, इसलिए उसको कहा जाता है भारत का नेपोलियन। फिर हम लोग आगे देखेंगे इसका थर्ड पॉइंट जो है, इसी के टाइम पीरियड में रजत मुद्रा स्टार्ट हुआ था। इसी के काल में रजत मुद्राएं, रजत मुद्राएं प्रारंभ हो गई, ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट था यहाँ से लेकर। तो हम लोग देख लेते हैं, सबसे पहले हम लोग क्या देखें कि भाई ये उपाधि लिए थे, महा-, महाराजा धीराज लिए थे, ठीक है, पहला इंपॉर्टेंट चीज़ इनको कहा जाता है इस टाइटल से, तो ये आप लोग को एकदम ध्यान में रखना है इसका टाइटल। दूसरा हम लोग इंपॉर्टेंट क्या देखें कि ये गुप्त संवत को स्थापित किए थे, प्रारंभ करवाए थे। और आपसे ये भी अगर बोले कि गुप्त संवत जो कि आपके चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा स्थापित किया गया था और शक संवत जो कि कनिष्क द्वारा स्थापित किया गया था, इन दोनों के बीच का अंतर कितना था, 241, अ, वर्षों का अंतर है। फिर हम लोग देखें कि इसने जो है लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह करा था और इसी के टाइम पीरियड में जो है रजत मुद्राएं चली थी। अब मैं थोड़ा सा इस टाइम पीरियड के चंद्रगुप्त प्रथम के सिक्के को आपको दिखाता हूँ किस तरह का था सिक्का, ठीक है। देखो ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे, ये स्टार्टिंग में जो है ये, ये चीज़ जो है ये आपका था कब, जब चंद्रगुप्त प्रथम थे, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम, ये आपका सिक्का है, ये आपका कैसा सिल्वर का सिक्का है, सिल्वर या फिर चांदी का रजत सिक्का है, ये आपका रजत का है। ये भी जो है ये भी आपका रजत का है, लेकिन ये जो है एक, अ, कुमारगुप्त प्रथम का टाइम का है। क्यों अंतर है हम बता रहे हैं, क्योंकि ये जो मैंने कहा कि ये जो है आपके किसका है, कुमार, अ, I mean को चंद्रगुप्त प्रथम का है, चंद्रगुप्त प्रथम का है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो जो सिक्के में था ये गरुड़ था, यानी ईगल, ठीक है, क्या है, गरुड़, गरुड़ छपा रहता था इस टाइम पीरियड में। इसके बाद यहाँ पे और देख लो कि यहाँ पे चंद्रगुप्त प्रथम का ये भी आपका सिक्का है, ये वाला सिक्का, ये टाइम है। यहाँ पे आप देखोगे किनारे किनारे जो वो गरुड़ का निशानी रहता था और यहाँ पे किंग एंड क्वीन का रहता था फिगर। तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत सारी चीज़ को जब मैं पढ़ाऊंगा तो डिफरेंस कौन कौन का क्रिएट होगा सबके सिक्कों में वो मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या देख ले कि सिल्वर जो है मुद्राएं, रजत मुद्राएं चलना स्टार्ट हो गया था, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट, ये चीज़ हम लोग यहाँ पे देखें। इसके बाद हम लोग देखेंगे इसका बेटा आता है, इसका पुत्र, इसका पुत्र कौन हो जाता है, समुद्रगुप्त। तो अब हम लोग आएंगे यहाँ देखेंगे आगे, इसके आगे चला जाते हैं समुद्रगुप्त के बारे में। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग इसके बाद, इसके बाद इसका पुत्र समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त सत्ता पर बैठा। सत्ता पर कौन बैठता है, इसका पुत्र समुद्रगुप्त बैठता है, ठीक है, ओके। इसका टाइम पीरियड मैंने जस्ट कहा था कि इसका टाइम पीरियड कब से कब तक था, 319 से लेकर था ये 335 तक। तो 335 में गद्दी में बैठेगा, तो इनका टाइम पीरियड स्टार्ट होगा 335 ईस्वी से लेकर 375 ईस्वी तक ये राज करेगा, 375 ईस्वी तक ये राज करेगा, ठीक है, ओके। हम लोग देखेंगे अब किसके बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट तो ये आ जाता है कि इनको इतिहासकार जो है, इतिहासकार और इतिहासकार कौन बोलता है? विन-, विंसेंट स्मिथ। विंसेंट स्मिथ ने भारत का नेपोलियन कहा है, नेपोलियन भी कहा है। क्यों कहा था? क्योंकि ये उत्तर भारत और दक्षिण भारत के बहुत सारे भूभाग को जीता था। उत्तर भारत के नौ राजाओं को हराया था और दक्षिण भारत के बारह राजाओं को हराया था, इसीलिए इनको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। ठीक है, और ये कौन बोला था इसको? इसको जो बोला था वो थे इतिहासकार विंसेंट स्मिथ। तो विंसेंट स्मिथ इसको भारत का नेपोलियन कहते थे। ठीक है, पहला चीज़ तो इंपॉर्टेंट ये आ गया। आगे बढ़ते हैं। अगर हम लोग बात करेंगे समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी जो है ये सारी चीज़ मिलता कहाँ से है, तो ये सभी चीज़ के जो जानकारी मिलता है वो मिलता है हमें प्रयाग प्रशस्ति से। तो यहाँ लिखेंगे इसके बारे में, इसके बारे में महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण जानकारी प्रयाग प्रशस्ति से मिलती है। ठीक है, ये एक अभिलेख था जो कि किस पे बेस्ड था, किसके बारे में बताता है, समुद्रगुप्त के बारे में बताता है। और अगर आपसे बोलेगा कि प्रयाग प्रशस्ति का रचयिता कौन है, कौन इसको लिखा था, तो ये इसके जो लिखे, लिखा गया था ये हरिसेन के द्वारा रचना था। तो इसकी रचना जो है, इसकी रचना आपसे ये भी क्वेश्चन पूछता बहुत बार कि प्रयाग प्रशस्ति के लेखक कौन है, रचना कौन किया गया था, तो रचना किए थे आपके हरिसेन, हरिसेन के द्वारा, हरिसेन ने की। और हरिसेन कौन था? हरिसेन जो था दरबारी कवि था समुद्रगुप्त का। तो ये भी आप लिख लो, ये कौन थे आपके? दरबारी कवि थे, दरबारी कवि किसके? समुद्रगुप्त के, समुद्रगुप्त के। ये लिखना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन मैं फिर भी लिख देता हूँ, मैं कोई चीज़ को छोड़ ही नहीं रहा हूँ कि गलती से भी आप लोग को मिस्टेक हो। ठीक है, ये एक दरबारी कवि थे, किसके? समुद्रगुप्त के, जो कि प्रयाग प्रशस्ति लिखे और इसी से जो है, इसी अभिलेख से समुद्रगुप्त के बारे में सारी जानकारियाँ प्राप्त करता है। ठीक है, ओके। तो इस रचना, ये जो प्रयाग प्रशस्ति से और एक चीज़ पता चलता है, इसी रचना में पता चलता है इसके विजयों के बारे में, जिसके चलते इसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। तो यहाँ लिखेंगे इसी रचना में समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त के विजयों के बारे में, विजयों के बारे में बताया गया है, बताया गया है, ठीक है। ये क्या बताया गया वो हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। बताइए ये गया कि अगर मान लो ये भारत था मेरा, ठीक है, और भारत को दो हिस्सों में बांट देते हैं, यह आपका है, उस समय कहा जाता था उत्तर पथ, ठीक है, तो उत्तर पथ हो गया और ये आपका हो गया दक्षिण पथ। क्या हो गया आपका? दक्षिण, दक्षिणा पथ कहा जाता था, ठीक है। तो इसी में प्रयाग प्रशस्ति में जो कि हरिसेन, हरिसेन के द्वारा लिखा गया था, इससे पता चलता है कि उत्तर पथ के नौ राजा को हराया था, नौ राजा को हराया, हराया था। एंड दक्षिण पथ के बारह राजा को, बारह राजा को हराया। चूंकि उत्तर में इसका राज था और इसके पास ही था, इसीलिए इसको सीधा नियंत्रण में ले लिया था, मतलब टोटल को अपने कंट्रोल में ले लिया था, सीधा नियंत्रण में ले लिया था, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग उत्तर पथ का, दक्षिण पथ का बात करेंगे तो ये थोड़ा दूर था, इसीलिए इसको जो है दया भी दिया किया गया, इसके अलावे मोक्ष भी मिला, कुछ कुछ को राज्य को मोक्ष मिला एंड कुछ कुछ को ग्रहण किया गया। अब इन तीनों का मतलब क्या मैं बताता हूँ। अगर आपसे बोले कि दया का मतलब, दया का मतलब जीत कर छोड़ देना, जीत कर छोड़ना, ठीक है, उसको बोलते थे दया। मोक्ष का मतलब क्या हो जाता था कि मोक्ष का मतलब आज़ाद कर देना, कि जाओ तुम आज़ाद हो, तो आज़ाद भी किया। और ग्रहण का मतलब जीत कर, जीत कर साम्राज्य में शामिल कर लेना, साम्राज्य में शामिल। तो हम लोग क्या देखें कि भारतीय का ने-, नेपोलियन क्यों, क्यों कहा जाता है आपके समुद्रगुप्त को, क्योंकि प्रयाग प्रशस्ति, प्रशस्ति जो कि हरिसेन लिखा गया था, दरबारी कवि था, उसके अनुसार, उस रचना के अनुसार ये पता चलता है कि ये भारत के उत्तर पथ के नौ राजा को हराया था और दक्षिण पथ के बारह राजा को हराया था। और उत्तर पथ चूंकि इसके सामने था, कंट्रोल में था, ठीक है, उत्तर भारत में, उत्तर और मध्य भारत में ही राजा राज था मगध का, इसीलिए जो है ये सीधे नियंत्रण में इसको ले लिया था। लेकिन अगर हम लोग दक्षिण पथ का बात करेंगे तो दया यानी जीत को कुछ को छोड़ दिया था, कुछ राज्य को, कुछ को मोक्ष आज़ादी दे दिया था और कुछ को ग्रहण करके अपने राज्य में शामिल कर लिया था, साम्राज्य में शामिल कर लिया था। तो ये हो गया का समुद्रगुप्त के बारे में। अब हम लोग देखेंगे इसका कुछ अन्य महत्वपूर्ण कार्य, तो उसके बारे में हम लोग देखेंगे आगे। यहाँ पे आ जाते हैं अन्य महत्वपूर्ण कार्य, ठीक है, क्योंकि वो सब भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ देखेंगे अन्य कार्य, अन्य कार्य, अन्य कार्य किसके द्वारा? समुद्रगुप्त के द्वारा, ठीक है, ओके। सबसे पहले तो यहाँ पे आ जाता है कि इसके सिक्के पे जो जो सिक्का मिला था इस टाइम पीरियड में, तो इसमें बीना बजाते हुए देखा गया है। तो यहाँ हम लोग देखिए, मैं आपको सिक्का दिखाऊंगा, don't worry, ठीक है, मैं इसीलिए सारे कलेक्ट करके लाया हूँ। तो यहाँ लिखो सबसे पहले कि इस पे सिक्कों पर वीणा बजाते हुए, इसे वीणा बजाते हुए दिखाया गया था, ठीक है। अब जब वीणा बजाते हुए देखा गया था तो इससे पता चलता है कि भाई ये संगीत का प्रेमी होगा, तभी तो वीणा बजाते दिखा गया है। तो इससे ये पता चलता है कि ये जो थे वो संगीत के प्रेमी थे, यानी कि संगीत के प्रेमी होने का होने का सूचक मिलता है, ठीक है, ओके। और इसीलिए इनको जो है कविराज भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? इसी के चलते इसको कविराज कहा जाता है। इसे कविराज भी कहा जाता है। मैं सिक्के दिखाऊंगा आपको, टोटल क्लियर हो जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सिक्के का जिस तरह का नीचे में लहर वगैरह दिखाया गया था समुद्र के बारे में, तो ये पता चलता है कि भाई सिक्के के आधार पे इसके पास ना एक बहुत बड़ी सेना थी। देखो सेना तो होगा ही, अभी जस्ट हम लोग देखें कि उत्तर भारत का नौ राजाओं को हराया था, दक्षिण भारत के बारह राजाओं को हराया था, it means इसके बाद तो सेना था। लेकिन जो सिक्के में जिस तरह का दिखाया गया सैनिक नीचे में और पानी वगैरह, उससे ये पता चलता है कि इसके पास जो है जल सेना का भी एक बहुत बड़ा, हाँ मतलब एक बहुत बड़ा जल सेना भी था इसके पास, इसके सिक्के से। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे कि सिक्के या फिर सिक्कों के आधार पे, आधार पर ही इसके पास एक जल सेना होने का प्रमाण मिलता है, प्रमाण मिलता है। एक तो कंफर्म है कि इसका विशाल सेना होगा, लेकिन सिक्के से पता चलता है कि जल सेना, और ये प्रथम ऐसा राजा था जिसके पास एक बहुत बड़ी जल सेना था, ठीक है। और ये आर्किटेक्चर से पता चलता है, सिक्के का आर्किटेक्चर से। तो मैं आपको सिक्के दिखा देता हूँ कि आखिर ये कैसा सिक्का था जो कि था उस टाइम पीरियड में, समुद्रगुप्त के टाइम में था। तो आप देख रहे होंगे ये वाला फिगर, ध्यान दीजिएगा इस फिगर में, ये फिगर जो है वो आपके समुद्रगुप्त का होगा। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इस तरह का ये जो है ये आपका बीना बजाते हुए दिखाया जा रहा है, जो हम दिखा रहे हैं रेड से आपको, ये कैसा है, बीना जैसा जो कि बजा रहा है, ठीक है।
और दूसरा चीज़ आप देखिएगा, यहाँ पे किनारे किनारे जो वो पानी जैसा लहर था, यहाँ पे पूरा तो क्लियर नहीं है कि रिसीवर पार्ट है, अलग पार्ट में पानी जैसा लहर जैसा था और वहाँ पे बहुत सारे सैनिक वगैरह था। तो ये दो चीज़ से पता चलता है कि वीणा बजा रहा है। तो वीणा बजाते हुए एक चीज़ तो कंफर्म हो गया कि भाई ये संगीत प्रेमी था, ठीक है। क्या था ये? संगीत प्रेमी था। तो यहाँ से हम लोग ये चीज़ देख लिए। वन मिनट, यहाँ से हम लोग क्या देखें कि भाई वीणा बजाते हुए दिखाया गया सिक्का में, तो ये संगीत प्रेमी था, जिसके चलते इसको हम लोग कविराज भी कहते हैं। और दूसरा चीज़, सिक्के के आधार पे जो है इसका आर्किटेक्चर के बेसिस पे हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि इसके पास बहुत बड़ा एक जल सेना का प्रमाण मिलता है। तो यहाँ पे तीन चीज़ इंपॉर्टेंट हो गया, वीणा बजाते हुए सिक्के में, जिसके चलते इसको क्या कहा था, संगीत प्रेमी, कविराज और जल सेना का प्रमाण होना। तीन चीज़ हमको पता चला किसके बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, भारत का नेपोलियन कहा जाता है, वो तो इंपॉर्टेंट है ही इसके रिलेटेड। इसके अलावे जैसे हम लोग पढ़े थे इससे पहले कि इसने उत्तर पथ यानी कि उत्तर तरफ, उत्तरापथ बोलते थे, ठीक है, उत्तरापथ के नौ राज्य व दक्षिणापथ, दक्षिणापथ के बारह राज्यों को जीता था। That is why इसे जो है भारत का नेपोलियन, नेपोलियन कहा जाता है, कहा जाता है। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, फिर भी बता दिया, ठीक है। और यहाँ लिखेंगे इसने ही अपने विजयों के कारण अश्वमेध यज्ञ भी कराया था, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसने अपने विजयों के कारण, विजयों के कारण अश्वमेध यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ करवाया। अच्छा देखो यहाँ से ना दो तीन चीज़ आपको पता चलता है। क्या बोले यहाँ पे, नौ राज्य को जीता था उत्तर पथ का और दक्षिण पथ का बारह राज्य को जीता था, जिसके चलते इसको नेपोलियन कहा जाता है भारत का। एंड दूसरा चीज़, ये अश्वमेध यज्ञ कराया था। एक चीज़ मुझे बताओ कि अश्वमेध यज्ञ में कब बताया था, आपको याद होगा कि सर ये आप हमको बताए थे वैदिक काल में, वैदिक कल्चर में जब राजा लोग जो है वो उपाधि लेने लगा था, अपने आप को राजा मानने लगा था, तो अश्वमेध यज्ञ कराया जाता था। और अश्वमेध यज्ञ क्या हो जाता था कि बहुत बड़े भूभाग को जब कोई जीत लेता है तो अपने आप को राजा घोषित करता है और उसके लिए अपने वहाँ से घोड़ा छोड़ता है, ठीक है। घोड़ा को छोड़ दिया जाता है और वो रिटर्न अगर आ जाता है, कोई इसको रोकता नहीं है, तो मान लिया जाता है कि सारे साम्राज्य में जो है इसके राजा को होने का कबूल कर लिया जाता है कि हाँ भाई यही हम लोग का राजा है। लेकिन अगर कोई उस घोड़ा को रोक लेता है तो उसके साथ फिर से युद्ध होता है, समझ आए? तो वही कहा जाता है अश्वमेध। और आपको पता है कि जो अश्वमेध है ये भी किसका क्या पता है, ब्राह्मणवादी का पता चलता है, क्योंकि उस समय पे ये ब्राह्मण लोग जो होते हैं वही लोग ये वाला चीज़ करते थे, राजा लोग। तो ये भी कंफर्म हो गया कि सच में जो है ये ब्राह्मण थे। अश्वमेध यज्ञ से ये पता चलता है कि ये क्या थे, ब्राह्मणवादी था, क्योंकि ये क्या है मेरा ब्राह्मणवादी वादी कल्चर है, ठीक है, यानी फिर बोल सकते हो कि ये ब्राह्मणवादी व्यवस्था थी, ठीक है। तो ये इससे भी ये क्लियर हो गया कि इन लोग जाति से ब्राह्मण थे, समझ आया, ओके। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम लोग देख लिए, तो लास्ट हम लोग यहाँ पे एक चीज़ देख लेते हैं कि इसके बाद, इसके बाद हम लोग देखेंगे कि 375 तक था इसका राज, मैंने बताया था आपको, ठीक है। 335 से लेकर चंद्रगुप्त प्रथम जो आया था इसका पापा 319 से लेकर 335 तक था, और उसके बाद जब ये आपका कविराज आया यानी कि समुद्रगुप्त आया, ये 335 से लेकर 375 तक थे। तो अब 375 के बाद कौन आएगा वो हम लोग देखेंगे। अब यहाँ पे आ जाता है 375 ईस्वी में समुद्रगुप्त की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। समुद्रगुप्त की मृत्यु के बाद 380 ईस्वी में, 80 ईस्वी में चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम तो आ चुका है, तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय जो उपाधि लेता है, ठीक है, यानी राजा बनता है, राजा बनता है, ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे एक कंफ्यूजन तक क्लियर है, मैं एक बार थोड़ा सा रिवीजन करा देता हूँ इससे रिलेटेड, जो कि समुद्रगुप्त के बारे में हम लोग पढ़े। टोटल हम लोग क्या देखे भाई, समुद्रगुप्त जो है जब इसके पापा यानी चंद्रगुप्त प्रथम मरा, उसके बाद ये राजा बना। हम लोग इसके बारे में देखें कि इसको जो है हम लोग, अ, विंसेंट स्मिथ भारत का नेपोलियन कहा जाता है, नेपोलियन इसको कहता है भारत को जीतने के लिए। इसके बाद हम लोग देखें कि इसमें इसके बारे में हमको टोटल कहाँ से पता चलता है, प्रयाग प्रशस्ति से, जिसको लिखा कौन था, इस, इसी के दरबारी कवि हरिसेन ने लिखा था। और इसे हमको पता चलता है कि उत्तर पथ के नौ राजा को हराया था और दक्षिण पथ, दक्षिणा पथ के बारह राजाओं को हराया था। फिर हम लोग आगे इसको पढ़े अन्य का, बारे में, रोचक तथ्य के बारे में। सबसे पहले हम लोग ये देखें कि इसके सिक्कों पे बीने बजाते हुए पाया गया था, इसे पता चलता है कि ये संगीत प्रेमी था और कविराज इसको कहा गया इसी के चलते। और सिक्के का आर्किटेक्चर के बेसिस पे इसके पास एक जल सेना होने का भी प्रमाण मिलता है। फिर हम लोग पढ़े कि इसको नेपोलियन, भारत का नेपोलियन कहा जाता है, नौ राजा और बारह राजा को हराने के चलते। और ये जो है अपने जीत के लिए अश्वमेध यज्ञ भी कराया था और ये जो है ब्राह्मणवादी तरीका था, व्यवस्था था। इससे ये भी पता चलता है कि गुप्त लोग जो है ब्राह्मण ही थे। फिर अब आ जाता है कि भाई 375 में समुद्रगुप्त का मृत्यु हो जाता है और जो नेक्स्ट राजा बनता है चंद्रगुप्त द्वितीय, वो बनता है 380 में। तो ये पाँच साल का गैप कहाँ गया, ये पाँच साल कहाँ गया, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं, आपको बताते हैं, ठीक है। देखो इसके लेकर एक कहानी है। कहानी ये था कि देखो यहाँ पे ये हमें यहाँ मैं बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ हम लोग देखें समुद्रगुप्त के बारे में, ठीक है, समुद्रगुप्त के बारे में हम लोग अभी देखें, ठीक है, ओके। और इसके बाद कौन आ जाता, समुद्रगुप्त के बाद आ जाता है यहाँ पे चंद्रगुप्त गुप्त द्वितीय। अगर बात करेंगे समुद्रगुप्त का टाइम पीरियड कब से कब से था, 335 से लेकर 375 तक था, ठीक है। और अगर बात करेंगे हम लोग चंद्रगुप्त द्वितीय का, तो यह आ जाता 380 से लेकर 415 तक। तो यहाँ पे हम लोग बात करें तो ये 5 साल का गैप कहाँ गया। देखो हुआ ये था कि इसके बीच में एक राजा और एक आया था 5 साल के लिए, जो था रामगुप्त। कौन था? रामगुप्त था, ठीक है। और ये रामगुप्त का भाई था चंद्रगुप्त द्वितीय। हुआ क्या था अब बताते हैं आपको कहानी। और ये जो रामगुप्त 5 साल राज करता है, कब से कब तक ये राज करता है आपका 375 से लेकर 380 तक। और ये इसका प्रमाण कहाँ से पता चलता है? इसका जो प्रमाण पता चलता है कि भाई रामगुप्त जो 5 साल के राज करता है, इसका होने का प्रमाण, ये आप लिख लोग लिखिए, ये इंपॉर्टेंट ये नहीं कि कहानी बता रहे हैं, ठीक है, यहाँ से पूछा जाता है। इसके होने का प्रमाण यहाँ पे जो भी कहानी है वो आपको कहानी बताया जा रहा था कि वो इंटरेस्टिंग लगे, लेकिन पूरा का पूरा हर वो चीज़ वी भी आई है, ठीक है। इसके होने का प्रमाण विशाख दत्त द्वारा एक नाटक लिखा गया था, विशाख दत्त के नाटक जिसका नाम था देवी चंद्रगुप्तम, ठीक है, देवी चंद्रगुप्तम में मिलता है, मिलता है। और इस नाटक से और एक चीज़ क्लियर हो जाता है, क्या क्लियर हो जाता है कि रामगुप्त का हत्या इसका भाई करता है। रामगुप्त की हत्या जो करता है वो करता है चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, नेकी। अब भाई अपना भाई का हत्या, बड़ा भाई का हत्या क्यों करता है चंद्रगुप्त, इसके पीछे क्या क्या लॉजिक है, अब बताते हैं कहानी। कहानी ये होता है कि मैंने बताया था जब हम लोग पढ़ते इससे पहले कुषाण वंश, कुषाण वंश के टाइम पे मैंने कहा था कि सबसे पहले इंडो ग्रीक लोग यानी कि युवान शासक लोग भारत में आक्रमण किया है, और उसके बाद में शक शासक, जो शक शासक होता है, शक शासक भी उसके बाद भारत में आक्रमण करता है, शक शासक उसके बाद भारत में आक्रमण करता है। तो इसका भाई जो था रामगुप्त, उसके साथ इसका युद्ध होता है, रामगुप्त का शक शासकों के साथ युद्ध होता है। और जब युद्ध होता है तो ये हार जाता है, युद्ध को हार जाता है रामगुप्त। जब रामगुप्त हार जाता है तो अपनी वाइफ को, जिसका नाम रहता है ध्रुव देवी, कि क्या नाम रहता है, ध्रुव देवी, तो ध्रुव देवी को जो है वो इसको दे देता है, किसको, शक शासकों को दे देता है कि जाओ तुमको ध्रुव देवी हम अपने वाइफ को दे दिए। और ये बात जो है इसके भाई को चंद्रगुप्त द्वितीय को बहुत ही बुरा लगा, क्योंकि हो सकता है कि शक शासकों के बीच और रामगुप्त के बीच ये ऐसा डील हुआ था, अग्रीमेंट हुआ था कि अगर तुम युद्ध हार जाते हो तो तुम तुम्हारी वाइफ को हमको देना पड़ेगा।
ठीक है, लेकिन ये बहुत अपमानजनक लगता है चंद्रगुप्त द्वितीय को, ठीक है। तो ये क्या करता है, ध्रुव देवी का रूप धारण करके ये पहले जाता है शक शासकों के पास और शक शासकों को जाकर इसको पहले मारता है, ठीक है, और मारने के बाद जो आ, मारने के बाद क्या करता है, अपना भाई को भी यानी कि रामगुप्त को भी मार देता है। तो ये कहानी था और ये इंपॉर्टेंट, ये पता कहाँ से चलता है, ये सब चीज़ जो मैं बता रहा हूँ ये पता चलता है जो नाटक लिखा गया था विशाख दत्त के द्वारा, जिसका नाम रहता है देवी चंद्रगुप्तम। यहाँ जो देवी बताया गया, देवी और कोई नहीं है, ध्रुव देवी ही है, ठीक है। कौन है आपका? ध्रुव देवी, ध्रुव देवी यानी कि समझ लो कि चंद्रगुप्त द्वितीय की भाभी बोल लो या फिर रामगुप्त की वाइफ। तो ये ध्रुव देवी का कहानी ये बताता है कि ध्रुव देवी का ऐसा एक कहानी हुआ था जिसमें ध्रुव देवी को दे दिया गया था शक शासकों को, जब रामगुप्त शक शासकों से लड़ाई में हार गया था तो उस टाइम पे चंद्रगुप्त द्वितीय जो है वो अपने भाभी का मतलब ध्रुव देवी का रूप धारण करके मतलब गया नहीं था, भेज नहीं गया था, जैसे हुआ कि हार गया अब तुम्हारी वाइफ को मेरे पास भेजो, तो भेजता नहीं है। क्या करता है चंद्रगुप्त द्वितीय जो है वो खुद साड़ी वगैरह पहन के ध्रुव देवी बन के जाता है वहाँ पे और पहले शक क्षत्रप को मारता है और मारने के बाद जब रिटर्न आ जाता है तो अपनी भाभी को भी ले आता है और अपने भाई को भी मार देता है, ठीक है। तो ये कहानी था। तो ये पाँच साल जो है किसके टाइम पीरियड में चल जाता है आपके रामगुप्त के टाइम पीरियड में, ठीक है। समझ आया कि नहीं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इसीलिए जो है हम लोग देखे थे यहाँ पे 375 के बाद 380 आ जाता है। तो अब हम लोग देखेंगे किसके बारे में, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे, राइट। तो चलिए हम लोग देखते हैं अब उसके बारे में। हम लोग वन बाय वन करके सारे वो चीज़ बता दे रहे हैं यहाँ पे, और मैं लास्ट में ये भी करूँगा ना कि जो भी राजा का कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं एक शॉर्ट टाइम में बता दूंगा। अब हम लोग बात करेंगे किसका थर्ड राजा यहाँ आ जाता है, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय। सबसे पहले बात करेंगे ये उपाधि कौन कौन सा धारण करता है, इसके बारे में लेते हैं। तो हम लोग चंद्रगुप्त को द्वितीय को कहीं कहीं पे चंद्रगुप्त द्वितीय नहीं रहेगा, इसको बोला जाएगा विक्रमादित्य। तो आप लोग अगर विक्रमादित्य भी बोला जाए तो यही है, चंद्रगुप्त द्वितीय है। क्या है ये आपका विक्रमादित्य, इसका उपाधि रहता है विक्रमादित्य, ठीक है। याद रखिए इसका टाइम पीरियड का अगर बात करें तो, तो इसका टाइम पीरियड जाता है आपके 380 में बनता है से लेकर 415 तक, ठीक है। 380 से लेकर वन मिनट 415 ईस्वी तक ये रहता है, ठीक है, ओके। इसके अलावे जो है यहाँ पे और कुछ मैं बता देता हूँ कि चंद्रगुप्त द्वितीय को जो है परम भागवत भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? इसे परम भागवत, भागवत भी कहते हैं। इसके अलावे इसको जो है हम लोग सकारी भी कहा जाता है। ये सभी इंपॉर्टेंट है। इसे सकारी भी कहा जाता है, ठीक है। क्या क्या कहा जाता है? सकारी कहा जाता है, परम भागवत कहा जाता है, विक्रमादित्य उपाधि है इसका, ठीक है। इसके अलावा इसके अन्य कुछ और नाम है, यहाँ पे मैं बता देता हूँ, अन्य नाम और भी कुछ था, जैसे कि इनको कहा गया है देवश्री। क्या कहा गया है? देवश्री, क्योंकि ये देवी के लिए इतना जो आप देखें ना, इससे पहले क्या किया, अपने भाई को मार के और देवी को बचाया, इसी के लिए। इसके अलावा देवराज भी कहा जाता है इसको, इसी के रीजन से देवश्री, देवराज। इसके अलावे ये और एक उपाधि लिया था जिसको बोलते हैं महाराजाधिराज, जिसका मतलब विक्रमादित्य ही होता है। तो ये भी मैं कर देता हूँ। उपाधि का अगर बात करेंगे तो ठीक है, उपाधि महाराजा धीराज, या फिर आप बोल सकते हो विक्रमादित्य, विक्रमादित्य, ठीक है, याद इसको रखिएगा, ठीक है। देवश्री, देवराज, महाराजाधिराज या फिर विक्रमादित्य, तो ये तो सब इसका उपनाम हो गया। अब इसके शासनकाल में हम लोग देखेंगे क्या क्या इंपॉर्टेंट ऐसा तथ्य हुआ जो कि हमारे हिस्ट्री के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आ जाता है कि इसी के टाइम पीरियड में कला और साहित्य का जो उत्थान हुआ था। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि भाई इसके या फिर इसका काल जो है, इसका काल कला व साहित्य के लिए या फिर साहित्य के उत्थान के लिए प्रसिद्ध है, उत्थान के लिए प्रसिद्ध है, मतलब बहुत ज़्यादा विकास हुआ था इसके टाइम पीरियड में कला व साहित्य का, ठीक है। पहला पॉइंट आ गया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसी के टाइम पीरियड में जो है नौ विद्यमान रहा करता था इसके मंडली पे, ठीक है, दरबार में। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग नौ विद्यमानों की मंडली, नौ विद्यमानों की मंडली जिसमें कालिदास भी शामिल था। नौ विद्यमानों की मंडली जो है, मंडली इनके ही दरबार में था, ठीक है, इसी के दरबार में था। लिखो यहाँ पे इसी के दरबार में थी, ठीक है। और ये जो नौ विद्यमान थे ये रहते कहाँ थे, थे? इसके दूसरी राजधानी थी जिसका नाम था आ, उसके बारे में उज्जैन, तो वहाँ पे रहती थी। तो यहाँ लिखेंगे ये नौ विद्यमान, ये नौ विद्यमान उज्जैन, उज्जैन जो कि गुप्त काल की, गुप्त काल की द्वितीय राजधानी थी, राजधानी थी, वहाँ पे लोग रहता था, ठीक है, ओके। जिसमें से सबसे फेमस कौन आ जाता है आपका? कालिदास, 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 ठीक है। कालिदास से रिलेटेड आप जान लो कि यहाँ सिर्फ कालिदास ही नहीं, इस टाइम पे धन्वंतरी जो थे वो भी इसी टाइम पीरियड में रहते थे। तो कालिदास हो गया, या फिर आप यहाँ पे लिख लो, आप ये भी लिख सकते हो धन्वंतरी भी यहीं पे टाइम पे रहते थे, या फिर मैं यहाँ पे, यहाँ पे कर देता हूँ। इसके अलावा कौन, धन्वंतरी भी, धन्वंतरी जो कि कौन थे, चिकित्सा के भगवान थे। ये कौन थे आपके, चिकित्सा के भगवान, चिकित्सा के का भगवान, ठीक है। मैं इसका आपको फिगर दिखाऊंगा, चिकित्सा के भगवान, राइट। एंड कालिदास के द्वारा कौन कौन सा रचनाएं लिखा गया वो इंपॉर्टेंट है। और कालिदास को हम लोग और एक चीज़ से जानते हैं, भारत का शेक्सपियर के नाम से, ठीक है। तो भारत का शेक्सपियर, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है, इनके द्वारा जो रचना है उसी के चलते ये बहुत सारा कांड लिखते थे, नाटक लिखते थे, महाकाव्य भी लिखते थे। तो भारत के इसको क्या कहा जाता है, शेक्सपियर। किसको कहा जाता है, कालिदास को। इनके द्वारा कौन कौन सा रचनाएं हैं, जैसे मैं बात करूंगा यहाँ पे मेघदूत का, जो बहुत ही फेमस फेमस है, जो आपसे पूछ सकता है, मेघदूतम, ठीक है। या फिर आपका ऋतु संहार हो गया, ऋतु संहार हो गया, ठीक है। ये सब क्या था, ये इसका खंड काव्य था, खंड काव्य, ठीक है, काव्य। अच्छा से मैं यहाँ पे कर देता हूँ, अच्छा से नहीं हुआ, खंड काव्य, खंड काव्य। अगर हम लोग बात करेंगे इसका कुछ फेमस नाटक के बारे में, कौन कौन सा फेमस नाटक था कालिदास का, तो एक था आ गया आपका, आपका सबसे इंपॉर्टेंट अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है, शकुंतलम, ठीक है। इसके अलावा हम बात, बात करेंगे इसका दो बहुत ही फेमस जो है महाकाव्य है, उसको भी मैं बता देता हूँ। दो महाकाव्य, कौन कौन सा दो महा फेमस महाकाव्य है, एक आपका आ गया रघुवंशम, रघुवंशम, एंड दूसरा जो इम्पोर्टेंट है वो आपका है कुमार संभव, कुमार संभवम। तो कुमार संभवन, रघुवंशम, ये फेमस जो है आपका दो महाकाव्य है। नाटक का बात करेंगे तो अभिज्ञान शकुंतलम, एंड अगर क-, कंड काव्य का बात करेंगे तो मेघदूतम और ऋतु संहार। ये किसके द्वारा लिखा गया सब चीज़ें, कालिदास के द्वारा, जिसको भारत का जो है शेक्सपियर भी कहा जाता है। धन्वंतरी, जैसे मैंने कहा धन्वंतरी जो चिकित्सा के भगवान है, मैं आपको दिखा देता हूँ कालिदास इन दोनों को फिगर, ठीक है। तो ये देखो आपके, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये आपके कालिदास हैं, कालिदास हैं जो कि महान कवि थे, ये आपके विक्रमादित्य के शासन, चंद्रगुप्त, देखो मैंने जस्ट अभी कहा था ना, विक्रमादित्य बोलो या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय बोलो, उसी के टाइम पीरियड में था। इसके अलावा यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पे देखो धन्वंतरी जो है, धन्वंतरी यानी चिकित्सा के भगवान थे। ये चिकित्सा वगैरह उस टाइम पीरियड में चंद्रगुप्त द्वितीय यानी विक्रमादित्य के टाइम पीरियड में यही जो से वो भगवान के मतलब चिकित्सा के भगवान थे। कभी भी कोई भी दिक्कत होता था तो सभी को जीवन देने का काम जो है इन्हीं का होता था, राइट। तो ये भी कहाँ से बिलोंग करते हैं, गुप्त काल से ही बिलोंग करते हैं, और that is why golden age कहा जाता है, ये सारे चीज़ों के चलते, ठीक है। तो ये चीज़ आपका इंपॉर्टेंट हो गया इसके रिलेटेड, किसके, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में हुआ करता था ये सब सभी कोई। आगे हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे और क्या इंपॉर्टेंट आ जाता है इसी के टाइम पीरियड में, यहाँ लिखेंगे हम लोग, इसने ही, इसने साम्राज्य, साम्राज्य के विस्तार के लिए युद्ध व विवाह दोनों का अपनाया था। युद्ध व विवाह दोनों का नीति, विवि दोनों संबंध, संबंधों का सहारा लिया, सहारा लिया, ठीक है। और इसी टाइम पीरियड में जो है वो रजत मुद्राएं, रजत मुद्राएं बहुत चली थी, सर्वाधिक चली थी, ठीक है, सर्वाधिक चला। देखो, देखो रजत मुद्रा भी चलेगा ना, हर एक, हर एक का इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे इससे पहले जो हम लोग पढ़े थे ना, जो इससे पहले टाइम पीरियड पढ़े थे आपका किसका पढ़े थे, आपको अगर याद होगा चंद्रगुप्त प्रथम से पढ़े थे हम लोग समुद्रगुप्त का, और समुद्रगुप्त से पहले पढ़े थे किसका, चंद्रगुप्त प्रथम का। जो चंद्रगुप्त प्रथम के टाइम पीरियड में रजत मुद्राएं जो थी वो स्टार्ट हुई थी, और यहाँ पे चंद्रगुप्त जब द्वितीय आ गया इस टाइम पीरियड में रजत मुद्रा जो था सर्वाधिक चली थी, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे हम लोग देख लिए किसके बारे में, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। पहले देखिए कि चंद्रगुप्त द्वितीय जो था इसको हम लोग सकारी बोलते हैं, या फिर इसको, इसको परम भागवत कहा जाता है। ये उपाधि लिया था विक्रमादित्य का, इसको देवश्री बोलते थे या राज, देवराज बोलते थे। इसके बाद इसका जो शासनकाल है वो कला साहित्य के लिए, उत्थान के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इसी के टाइम पीरियड में नौ विद्वान की मंडली रहा करती थी, जो कि जो द्वितीय राजधानी होता था गुप्त काल का उज्जैन, उज्जैन में रहा करती थी, जिसमें से कालिदास और धन्वंतरी इंपॉर्टेंट है, जो कि चिकित्सा के भगवान थे धन्वंतरी, और कालिदास एक बहुत बड़े क्या थे, काव्य या फिर नाटक या फिर महाकाव्य लिखने वाले कवि थे। जैसे कि आप देख ले सकते हो, खंड काव्य था इसका मेघदूतम, ऋतुसंहार, नाटक में था अभिज्ञान शकुंतलम, और दो महाकाव्य में था रघुवंशम और कुमार संभवम, ठीक है। फिर हम लोग देखें कि इसके साम्राज्य में जो है ये अपने विस्तार करने के लिए साम्राज्य को कहीं युद्ध भी करता था और कहीं पे विवाह भी करता था, दोनों संबंधों का सहारा लिया। और इसी के टाइम पीरियड में रजत मुद्राएं सबसे ज़्यादा चली थी, जबकि चंद्रगुप्त प्रथम के टाइम पे रजत मुद्राओं को स्टार्ट किया गया था। तो अब हम लोग देखें थर्ड किंग के बारे में, अब हम लोग नेक्स्ट किंग के बारे में देखेंगे, नेक्स्ट शासक के बारे में देखेंगे, और वो आपके शासक कौन आ जाता है, नेक्स्ट आपके शासक आ जाते हैं, एक मिनट, नेक्स्ट शासक आ जाते हैं आपके कुमार गुप्त प्रथम। तो यहाँ देखेंगे हम लोग चंद्रगुप्त प्रथम के मृत्यु के बाद, वन मिनट, क्या बोलेंगे यहाँ पे कि चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम नहीं द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय की मृत्यु के बाद कौन बना राजा? कुमार गुप्त प्रथम, कुमार गुप्त प्रथम शासक बना। ठीक है, कुमार गुप्त प्रथम शासक बना, शासक बना। अब हम लोग इसके बारे में देखेंगे, इसका अगर टाइम पीरियड देखेंगे, अभी जस्ट हम लोग देखे थे कहाँ से कहाँ तक चंद्रगुप्त द्वितीय गया था, 380 से लेकर गया था 415 तक। तो ये बना 415 में, 415 ईस्वी से लेकर ये आपका जाता है चार सौ चौवन तक, 454 ईस्वी तक ये राज करता है। ठीक है, तो ये टाइम पीरियड हम लोग देखेंगे। ओके, अब देख लेते हैं इससे इंपॉर्टेंट सारे वो फैक्ट कुमार गुप्त से रिलेटेड क्या क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आ जाता है इसका उपाधि, जिस तरह सबको एक उपाधि लेता है ये भी अपना उपाधि लेता है। तो इसकी जो उपाधि रहती है, इसकी उपाधि यानी टाइटल जो लेता है, ये टाइटल लेता है महेंद्र आदित्य का। किसका लेता है? महेंद्र आदित्य। महे एक मिनट, महेंद्र आदित्य, तो महेंद्र आदित्य का ये टाइटल लेता है। और इसके बारे में जानकारी दो अभिलेखों से पता चलता है। ठीक है, इसके बारे में यानी किसके बारे में? कुमार गुप्त प्रथम के बारे में, बारे में जानकारी दो अभिलेखों से प्राप्त होता है, दो अभिलेखों से मिलता है। कौन सा अभिलेख हम लोग बात करेंगे यहाँ पे? पहला बात करेंगे विल्सड अभिलेख, ठीक है, विल्सड अभिलेख, और दूसरा जो अभिलेख है वो आपका है मंसोदर, मसोदर, मदसोर, मदसोर अभिलेख, अभिलेख दो अभिलेख से पता चलता है। ठीक है, याद रखिएगा। जो आपका विल्सड अभिलेख है इसके बारे में चलता है, इसका नॉर्मल जो है महेंद्र आदित्य यानी कि कुमार गुप्त के प्रथम के बारे में पता चलता है, जबकि जो मदसोर अभिलेख है इसमें इसके सुवे जो शासन चलाता है उसके बारे में प्राप्त होता है। वैसे मैं इसको लिख ही देता हूँ, इसमें जो है मदसोर अभिलेख में इसकी सुव्यवस्थित, सुव्यवस्थित, सुव्यवस्थित शासन प्रणाली के बारे में पता चलता है, शासन की जानकारी मिलती है, मिलती है। और अगर हम लोग बात करेंगे विल्सड अभिलेख में, तो इसमें जो है गुप्त की जानकारी यानी गुप्तों की जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, वंशावली के बारे में या फिर गुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त होती है या फिर मिलती है, यहाँ लिख देते हैं मिलती है। ठीक है, ये चीज़ हो गया। आगे बढ़ते हैं, ये तो हो गया इसका उपाधि देख लिए, और इसके दो, दो अभिलेखों से पता चलता है इसके बारे में। एक हो गया विल्सड अभिलेख और दूसरा हो गया मदसौर अभिलेख, मदसौर अभिलेख। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में इसका। इसके टाइम पे ही जो है रजत मुद्राओं, देखो तीनों टाइम पे रजत मुद्रा, इससे पहले थे चंद्रगुप्त द्वितीय, पहले क्या देखे चंद्रगुप्त जो है प्रथम, उस समय रजत मुद्रा जो था वो स्टार्ट हुआ था, चलना स्टार्ट हुआ था। फिर हम लोग देखें चंद्रगुप्त द्वितीय, उस टाइम में क्या था, रजत मुद्रा जो था वो मैक्सिमम चला था, बहुत ज़्यादा चला था। अब हम लोग आगे क्या, कुमारगुप्त, कुमारगुप्त के टाइम पे क्या देखेंगे कि रजत मुद्रा जो था उसमें जो फिगर है उसके अंदर गरुड़ के जगह में अब मयूर उत्तीर्ण किया जाएगा, मतलब गरुड़ को हटा के मयूर डाला जाएगा। बस यही पे यहाँ पे एक अंतर आ गया। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, क्या यहाँ लिखने वाले हैं कि इसी और इसने सबसे पहले तो है मध्य भारत में भी सिक्कों को चलाया था। तो आप लिखो इसी ने मध्य भारत में, भारत में इससे पहले उत्तर भारत में चलता था, तो ये जो है रजत को जो है रजत मुद्राओं को मध्य भारत में भी चलाया था। तो यहाँ लिखेंगे कि इसी ने मध्य भारत में रजत मुद्राओं को चलाया, ठीक है, को चलाया, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या था कि रजत मुद्राओं में पहले जो था वो गरुड़ हुआ करता था, मैंने आपको बताया था, फिर से बताएंगे। तो गरुड़ के स्थान पे जो है, स्थान पे ये मयूर ले आया था, मयूर उत्कीर्ण करता है, उत्कीर्ण करवाया, ठीक है, कहाँ, किस पे, सिक्कों पर, सिक्कों पर, ठीक है। क्या पहले क्या था, गरुड़ था, बाद में क्या कर दिया, ये मयूर कर दिया, किस पे, सिक्कों पे। मैं आपको दिखाता हूँ जो कुमारगुप्त प्रथम के टाइम पीरियड में जो सिक्का था, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान से देखना, कुमारगुप्त प्रथम के टाइम पीरियड का सिक्का मैं आपको दिखाता हूँ। देखो कुमारगुप्त प्रथम का टाइम पीरियड का सिक्का ये था, कुमारगुप्त प्रथम के टाइम पीरियड का सिक्का ये था। यहाँ पे देखो ध्यान से, ये आपका मयूर जैसा लग रहा है ना, यहाँ पे ये जो इस तरह का करके है, ये है, इस तरह चारों तरफ है, ये आपको दिख रहा है, ये मयूर है। और इससे टाइम पहले पीरियड में कैसा रहता था, देखो ये था, ये था। यहाँ पे देखो इसमें गरुड़ दिखेगा, जैसा गरुड़ जैसा प्रॉपर नहीं नजर आ रहा, बहुत ही पुराना सिक्का है, बट ये गरुड़ जैसा था, ये इसमें आपका गरुड़ है और यहाँ पे आपका मयूर देखने को मिलेगा, ठीक है, मयूर था। तो गरुड़ से मयूर में कौन लाया था आपका, कुमारगुप्त प्रथम लाया था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और ये साथ ही साथ मध्य भारत में जो है सिक्कों को चलाया था, सबसे पहले यही चलाया था, राइट, ओके। तो ये चीज़ हो गई यहाँ से इंपॉर्टेंट। आगे हम लोग और क्या बात करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है कुमारगुप्त प्रथम का, जो कि बहुत ही फेमस माना जाता है अभी के टाइम पीरियड में, कि यही जो है नालंदा विश्वविद्यालय का स्थापना कराया था। तो ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट जाता है कि इसी ने ही, इसी ने नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा जो कि आगे चलकर जो है ये बौद्ध धर्म का मुख्य केंद्र हो गया था, तो इसी ने नालंदा विश्वविद्यालय विद्यालय की स्थापना करवाई थी, स्थापना की, ठीक है, ओके। और इसी के लिए जो है ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान इसको बोला जाता है, ठीक है, क्या बोला जाता है? ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान, महायाना। मैंने बताया था बौद्ध धर्म को दो भाग में बांट दिया गया है, एक हो जाता है हीनयान और एक महायान। तो उसमें से महायान जिसमें मूर्ति पूजा होता था बौद्ध का, तो वो जो है इसी में यहाँ पे स्टडी उसका कराया जाता था। कहाँ पे? नालंदा विश्वविद्यालय में, राइट, ओके। एंड और एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि ये है कहाँ पे? राजगीर पे है। अगर आपसे बोला जाए कि नालंदा विश्वविद्यालय है कहाँ पे, तो याद रखिएगा ये आपका राजगीर पे है, राजगीर, ठीक है। ये तो आपको स्टेटिक फैक्ट्स में बता देता हूँ, राजगीर जो कि बिहार में है। और अभी का बिहार तब का क्या था? मगध था, तब का मगध को ही हम लोग बोलते हैं अभी का बिहार, ठीक है। चलो ये चीज़ हो गया इंपॉर्टेंट इसका। आगे देखते हैं इसी के शासनकाल में और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं कि इसी के काल में जो है पुष्यमित्रों के साथ गुप्त का हमला भी हुआ था, यानी पुष्यमित्र लोग इसके टाइम पीरियड में हमला भी किया था। तो यहाँ लिखो इसी के काल में कौन लोग? पुष्यमित्र लोग, ठीक है, पुष्यमित्र, पुष्यमित्रों ने गुप्तों के साम्राज्य पर, या फिर लिखो गुप्तों के साम्राज्य पर हमला किया था, ठीक है, इसको भी ध्यान में रखिएगा, इसी टाइम पीरियड में हमला किया था। और जब ये हमला हुआ था ना, जब ये साम्राज्य पे हमला हुआ था, तब इस मामलों को, इस जो हमला है इसका गुप्त का बेटा जो स्कंद गुप्त है उसको विफल किया था, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इसका बेटा जो इसके बाद जो हम लोग देखेंगे ना अंतिम राजा, मेन जो लीडर रहेगा गुप्त का, वो रहेगा स्कंद गुप्त, तो वो कुमार गुप्त का बेटा ही है। तो इसी जो हमला जब हुआ था ना, तब इसको विफल कौन किया था? इसका बेटा, यानी कि यहाँ लिखो कि इस हमले को, इस हमले को कुमार गुप्त का बेटा, कुमार गुप्त का बेटा क्या है? स्कंदगुप्त। यहीं से इसका स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, यानी ये अभी राजकुमार रहता है तो, लेकिन ये इसको ख़त्म करता है। स्कंदगुप्त ने विफल किया, यानी कि हराया इन लोग को, ठीक है, बनाया। और इसी के टाइम पे ये जो हुनो आक्रमण भी कुछ करने लगता है, तो जिसके चलते गुप्त पूरी तरह से खत्म हो जाता है धीरे धीरे। स्कंदगुप्त के बाद हम लोग को देखने को नहीं मिलेगा। तो स्कंदगुप्त जो है जब आया था, पुष्यमित्रों का हमला हुआ था, तो यही खत्म किया था, ठीक है। एंड और एक चीज़ हम लोग देख लेंगे यहाँ पे आगे इसके बारे में इसके बारे यानी कि कुमार गुप्त प्रथम के बारे में कि सर्वाधिक जो अभिलेख है इसी के टाइम पीरियड में मिला था, ठीक है। अभिलेख जो मिला था ना सर्वाधिक अभिलेख, जैसे अभी जस्ट हम लोग देखे थे दो गो अभिलेख तो अभी बात किए थे, विरसड़ अभिलेख और मंसोदर अभिलेख। तो मैक्सिमम अभिलेख यहाँ लिखेंगे हम लोग सर्वाधिक अभिलेख, अभिलेख कुमार गुप्त, कुमार गुप्त के ही प्राप्त हुए, क्योंकि बाकी सबका देखेंगे एक गो होता है लेकिन इसका दो हुआ था, ठीक है। तो इसीलिए जो है इसके और भी मिला था, लेकिन याद रखना कि सर्वाधिक अभिलेख कुमार गुप्त के ही प्राप्त हुए थे, मैक्सिमम अभिलेख कुमार गुप्त के ही मिला था। बात समझ में आया कि नहीं? ओके, ठीक है। और ये जो है ना पुष्यमित्र, पुष्यमित्र इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि जब ये जो अभी तो गुप्त काल चल रहा है, अभी तो गुप्त काल में हम लोग कौन कौन सा देखे, सबसे पहले देखे हम लोग चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में, फिर हम लोग देखे किसके बारे में, कुमार गुप्त के बारे में, फिर हम लोग देखे चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में, फिर देखे कुमार गुप्त के, मतलब कुमार गुप्त प्रथम के बारे में, ठीक है। सॉरी, ये समुद्रगुप्त बीच में आता है। सबसे पहले आ जाता है कौन, चंद्रगुप्त प्रथम, फिर समुद्रगुप्त, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय, फिर कुमार गुप्त, फिर आएगा स्कंदगुप्त। तो जब ये गुप्त जो है गुप्त लोग खत्म हो जाता है, उसके बाद ये जो पुष्यमित्र है ये आगे चलकर एक बनाएगा, छोटा वंशज बनाएगा, ठीक है। तो ये जो है इसी चलकर जब ये टूटने लगेगा तो ये अपना वंशज बनाएगा बाद में चलकर। तो यहाँ पे हम लोग अब देखेंगे किसके बारे में आपका, तो आगे हम लोग वंशज यानी कि अब हम लोग पढ़ेंगे आगे स्कंदगुप्त के बारे में, ठीक है। किसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग, स्कंदगुप्त के बारे में। और स्कंदगुप्त जो है यानी यहाँ पे आगे मैं बता ही देता हूँ कि जब कुमारगुप्त का मृत्यु होता है, इसके बाद कुमारगुप्त यानी स्कंदगुप्त के पापा, जब कुमारगुप्त के मृत्यु के बाद, मृत्यु के बाद स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त गद्दी पे बैठता है, ठीक है, गद्दी पर बैठा। और हम लोग देखे थे कि जो आपके यहाँ पे देख लो आप लोग, कुमारगुप्त कब से कब तक राज करता है, चार सौ चौ, पंद्रह से लेकर चार सौ चौवन तक। तो ये कब बैठेगा, चार सौ चौवन में बैठेगा। तो यहाँ पे जो स्कंदगुप्त बैठेगा गद्दी पे, स्कंदगुप्त गद्दी पे बैठेगा, वो कब बैठेगा, चार सौ चौवन में बैठेगा। सो चलता है चार सौ छिया, सिक्सटी सेवन ईस्वी तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक चलेगा। तब हम लोग देखने वाले हैं किसके बारे में, स्कंदगुप्त के बारे में, ठीक है। तो स्कंदगुप्त जो रहेगा ये आपका अंतिम शासक रहेगा। इसके बाद जो है स्कंदगुप्त के बाद जितने भी उत्तराधिकारी आएगा वो बहुत ही कमज़ोर होता है। तो बाद में क्या हो जाता है, एक तो कमज़ोर शासक आता है, इसके अलावा हूनों का आक्रमण होने लगता है, इसके अलावा देखेंगे पुष्यमित्र लोग और हमला करते रहता है, तो जिसके चलते पूरी तरह से ये खत्म हो जाता है। तो लास्टली हम लोग देखेंगे अब स्कंदगुप्त के बारे में देखते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे किसके बारे में, पांचवा शासक इसका स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त के बारे में, राइट, ओके। और इसका टाइम पीरियड कहाँ से कहाँ तक देखें हम लोग, चार सौ चौवन से लेकर चार सौ सड़सठ ईस्वी तक, ठीक है, ओके। सबसे पहले आ जाता है यहाँ से इम्पोर्टेंट इसका एक चीज़ कि भाई ये जो है सत्ता संभालते संभालते ही इसको आक्रमण, क्योंकि हम लोग देखे थे इसके पापा के टाइम पीरियड में ही जब ये एक हमला को ख़त्म कर दिया था उसी समय हुनों का आक्रमण, सॉरी पुष्यमित्रों का हमला स्टार्ट हो गया था। तो ये जैसे संभाला ना उस टाइम पीरियड में फिर से जो है आक्रमण होना स्टार्ट हो गया था। ठीक है, फिर से आक्रमण क्या होना स्टार्ट हो गया था। तो यहाँ लिखेंगे सत्ता संभालते संभालते ही, सत्ता संभालते ही हुन लोग आक्रमण करना स्टार्ट कर दिया। हुनों, हुनों का आक्रमण, ठीक है, क्या होने लगा, आक्रमण। वैसे इसको विफल कर दिया था। ठीक है, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे आक्रमण, आक्रमण को विफल किया गया, विफल कर दिया गया। और इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है, इसकी जानकारी मिलती है जूनागढ़ के अभिलेख से। ठीक है, इसकी यानी जो आक्रमण विफल हुआ इसके जानकारी या फिर जिक्र बोल लो, जो आप बोलोगे, इसका जिक्र किया गया। ठीक है, इसका जिक्र जूनागढ़, जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है या फिर पता चलता है। ठीक है, शुरू में ही इसको हुनों लोग क्या कर दिया, आक्रमण कर दिया इसके साम्राज्य पे। इसके बाद आगे हम लोग देखेंगे इसके रोचक तथ्य ये है कि इसने जो है सुदर्शन झील को फिर से बनवाया था, पुनर्निर्माण किया था, जिसको चंद्रगुप्त मौर्य बनवाया था, जो कि सौराष्ट्र में है। ठीक है, तो इसने सौराष्ट्र का, सौराष्ट्र की सुदर्शन झील, सुदर्शन, सुदर्शन झील, सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण, पुनः फिर से इसको निर्माण करवाया था, पुनर्निर्माण करवाया, जो कि किसके द्वारा बनवाया गया था, ये निर्माण किया था जिसको चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य, यानी मौर्य काल का बात हो रहा है। चंद्रगुप्त जो मौर्य था, जो मौर्य काल रहा था चाणक्य के हेल्प से मगध पे, ठीक है, किसका हत्या करके, धनानंद का हत्या करके। ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाया था, ने बनवाया था। देखो यहाँ से भी पता चल सकता है ना कि ये लोग ब्राह्मण थे, क्योंकि देखो घुमा फिरा के जो मौर्य लोग के शासनकाल में इन लोग कनेक्ट हो ही जा रहा है किसी तरह करके, चाहे वो अश्वमेध यज्ञ बोल लो या फिर ये जो बनवाया था इससे बोल लो या फिर प्रभावती गुप्ता जो थी उसका टाइटल से देख लो। ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाया था, तो ये चीज़ हो गया, ये इंपॉर्टेंट करवाया था, एक चीज़ बोल सकते हो आप। ठीक है, एंड इसके बाद जो है इसने अयोध्या पे अपनी राजधानी बनवाई थी। बस इसी, यही तीन जो इससे रिलेटेड फैक्ट है। इसे या फिर इसने यहाँ लिखो, इसने अयोध्या पे, अयोध्या अपनी राजधानी बनाया। और याद रखना कि चीन के सांग सम्राट के यहाँ इसने जो है अपना दूत मंडल भी भेजा था। तो ये भी मैं बता देता आप लोग को, चीन के सांग सम्राट सम्राट के यहाँ के यहाँ अपना दूत मंडल भेजा था, राइट। बस यही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। स्कंदगुप्त से रिलेटेड इतना कुछ खास नहीं है, बस ये इंपॉर्टेंट है कि सौराष्ट्र का सुदर्शन झील को बनवाया था, जो चंद्रगुप्त मौर्य जो है उसको बनवाया था, उसको पुनर्निर्माण फिर से बनवाता है, ठीक करवाता है। एंड इसके टाइम पीरियड में क्या होता है, हुनों का आक्रमण हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है हुनों का आक्रमण, यानी कि धीरे धीरे जो है अब जो गुप्त काल खत्म होने लगेगा, विनाश की ओर बढ़ रहा है, खत्म पतन की ओर बढ़ रहा है। लेकिन इसको खत्म कर दिया था, आक्रमण को विफल कर दिया था, जो कि पता चलता जूनागढ़ के अभिलेख से। और इसने अयोध्या को अपनी राजधानी बनवाई थी और साथ साथ चीन के सांग सम्राट के यहाँ अपना दूत मंडल को भी भेजा था। अब हम लोग यहाँ पे बस डायरेक्टली यहाँ पे बोलेंगे कि स्कंदगुप्त के बाद, स्कंदगुप्त के बाद उत्तराधिकारी जो है वो पावरफुल नहीं हुए, यानी कि कमज़ोर हुए। तो उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी कमज़ोर हो गए थे बहुत ज़्यादा, ठीक है। कमज़ोर होने का पीछे रीजन भी था, ऐसा बात नहीं है कि कमज़ोर ऐसे हो गए थे, कमज़ोर थे ही, लेकिन दूसरा रीजन ये था कि उसमें आक्रमण बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, ठीक है। जैसे आप देख रहे हो हुनों का आक्रमण, पुष्यमित्रों का आक्रमण, इसके अलावा जो है कुछ कुछ और राजवंश उस समय खड़े हो गए थे। तो यहाँ हम लोग पढ़ेंगे कि गुप्त साम्राज्य पतन की ओर बढ़ने लगा था, साम्राज्य के पतन दौर प्रारंभ हो गया था, पतन दौर प्रारंभ। लेकिन इसका एक दो रीजन था जिसको मैं बता देता हूँ कि पतन, देखो कोई भी जब पतन होता है अचानक गायब नहीं होता, उसके पीछे कुछ खास फैक्ट होता है, ठीक है। तो पतन की तेजी, यानी कि उसको पतन तेजी से क्यों हुआ, तेजी दी कौन, एक तो हुनों का आक्रमण, ठीक है, यहाँ लिख लो हम लोग, ठीक है, हुनों का आक्रमण ने कर दिया, ठीक है। ये जो है हुनों के आक्रमण ने इसको जो है पतन को तेजी कर दिया। और जब हुनों का आक्रमण हुआ तो बाद में हुनों का दो राजा बना। पहला जो शासक बना, सबसे यहाँ लिखो, सबसे पहला शासक हुनों का, हुन का सबसे पहला शासक जो बना वो बना आपका तोरमान, ठीक है। और जो दूसरा शासक बना वो कौन बना, महिर मिहिर कुल। ये दो शासक आगे चलकर बना जब जो गुप्त काल है वो खत्म हो गया, ठीक है। पहला चीज। दूसरा चीज हम लोग यहाँ पे आगे देखेंगे दूसरा चीज़ यहाँ पे देखेंगे कि गुप्त साम्राज्य से टूटकर, जब गुप्त साम्राज्य ऑब्वियसली बात है जब कोई बड़ा साम्राज्य टूटता है, जैसे मान लो अभी के टाइम पे जो है धीरू भाई अंबानी था, तो धीरू भाई अंबानी का अपना पूरा इंडस्ट्री था भारत में, ठीक है, अपना सब कुछ चलाता था। लेकिन जब वो ख़त्म हुए, यानी कि उनके बाद जो है वो क्या हो गया, मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, बंटवारा हो गया धन का। तो उसी तरह जब बड़ा साम्राज्य होता है तो जब टूटता है तो आपस में लड़ाई करके वो अलग अलग साम्राज्य, छोटे छोटे साम्राज्य में टूट जाता है। तो यहाँ हम लोग देखेंगे कि जब गुप्त काल, गुप्त साम्राज्य जो था, साम्राज्य टूटने से या फिर टूटकर, टूटकर तीन जो है राजवंश बन गया, नया राजवंशों का उदय हो गया। तो ये कौन कौन सा राजवंश था जो आगे चलकर इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, इसलिए मैं बता देता हूँ। पहला जो था वो था आपका बल्लभी का मैत्रीय वंश। बल्लभी का कौन सा वंश था? मैत्रीय वंश। पहला ये वंश टूट के बना। दूसरा जो वंश बना कन्नौज का बना था, कन्नौज का मैखरी वंश। कौन वंश था? मेखरी, मोखरी, मोखरी वंश। दूसरा कौन बना? एक वो बना मैत्रीय वंश बल्लभी का, कन्नौज का बना मोखरी वंश। एंड और एक बना था जिसको हमको पढ़ना हर्षवर्धन पड़ा था, यानी वर्धन, तो ये थानेश्वर का था, ठीक है। कौन पढ़ेंगे हम लोग? थानेश्वर का वर्धन वंश। और यही वर्धन से हम लोग देखेंगे, क्योंकि देखो मैं बता रहा हूँ आपको, वन मिनट लिखने दो, ठीक है। हम लोग क्या देखेंगे, जब टूटा गुप्त काल, जैसे आपको पता है कि यहाँ पे जो है हुनों का आक्रमण होने लगा था, इसके बाद पुष्यमित्र का आक्रमण होने लगा था, इसके अलावा अलग अलग साम्राज्य भी बनने लगा था, वो लोग भी आक्रमण करने लगा और धीरे धीरे पावरफुल जो था वो धीरे धीरे खत्म होने लगा था। तो गुप्त काल टूट के जो है तीन राजवंश बन गया, एक बना वल्लभी का मैत्रीय वंश, दूसरा कन्नौज का बना मौखरी वंश और मौखरी वंश, और तीसरा थानेश्वर का बना वर्धन वंश। और इन सब में, इन सब में आपस में ऑब्वियसली बात है फाइट होने लगा कि कौन सबसे ज़्यादा बिगर राजा बनेगा। तो लास्टली जो फेमस बड़ा राजा बना वो कौन हुआ, यहाँ पे उदय हुआ किसका, थानेश्वर का, यानी वर्धन वंश का। और इसी वर्धन वंश से, वर्धन वंश से निकलेगा मेरा हर्षवर्धन, इसी वंश का राजा रहता है, इसी वंश के राजा रहता है कौन, हर्षवर्धन, हर्षवर्धन। और इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे आगे, उसी के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे हर्षवर्धन के बारे में, ठीक है। हर्षवर्धन हुआ, ठीक है। तो इसी टाइम में कौन हुआ आपके, हर्षवर्धन हुआ। और हर्षवर्धन के काल पढ़ेंगे क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट है। तीनों के लड़ाई के बाद ये जो है सर्वोच्चता हासिल किया था। हाँ, अगर आपसे ये बोले कि सर जब स्कंदगुप्त के बाद उत्तराधिकारी कमजोर हुए तो क्या स्कंदगुप्त ही अंतिम शासक था गुप्त काल का? नहीं, वो मैं आपको यहाँ पे लिखा देता हूँ कि कुमार गुप्त, कुमार गुप्त तृतीय, ये जो थे वो कौन थे, गुप्त काल के अंतिम शासक थे। कौन थे? गुप्त वंश के काल नहीं, वंश लिखो, गुप्त वंश का अंतिम शासक, ठीक है। अंतिम शासक कौन था आपके? कुमार गुप्त तृतीय, राइट। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे तो देखो गुप्त काल की व्यवस्थाएं जो बहुत इंपॉर्टेंट था, चाहे आप आर्थिक का बात करो, पर प्रशासनिक का बात करो या सामाजिक का बात करो, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसके अलावा आपको पता है कि जो गुप्त काल है गोल्डन एज कहा जाता है, स्वर्णीय काल कहा जाता है, क्लासिक गोल्डन एज कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस टाइम पे जो है कला व साहित्य का बहुत ज़्यादा विकास हुआ था। डिफरेंट तरह के मंदिर बने थे, जैसे सारनाथ का मंदिर हो गया, इसके अलावा अजंता की गुफाएँ हो गया, ठीक है। इसके अलावा इसी टाइम पर पुराण वगैरह जो है बहुत ज़्यादा विख्यात होने लगा था। इसी समय पे आर्यभट्ट थे जो दशमलव का खोज किए थे, तो इसके अलावा वराहमिहिर थे, उसके बाद आर्यभट्ट हो गया, ब्रह्मपुत्र भास्कर वन हो गया, ब्रह्मागुप्त हो गया। तो बहुत सारे चीज़ों के बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, उसके गुप्त की व्यवस्थाओं के बारे में और कला व साहित्य के बारे में। आज का क्लास यहीं पर रहता। आपको कैसा के लिए लेसन लगा मुझे बताइएगा। मैं इसमें बहुत मेहनत कर रहा हूँ और हर वो चीज़ को ला रहा हूँ जो चीज़ के आपके लिए जॉब को क्वालिफाई करने में हेल्प करेगा, और एक मास्टर लेक्चर होगा। तो प्लीज़ आप लेसन को अगर देखो, मैं लाइक वगैरह नहीं बोलता हूँ बीच में, क्योंकि मैं पूरी तरह से कॉन्टेंट पर ध्यान रहता हूँ, ठीक है। मेरा जो रहता है एक घंटा का रहता है, डेढ़ घंटा का रहता है, आप देखोगे इसमें मैं एक सेकंड भी आराम नहीं करता हूँ। मैं पूरा तरह से आप लोग को बताते चलता हूँ, लिखाते चलता हूँ, कहानी के तौर पे हर वो फैक्ट को बताते चलता हूँ। तो मेरा वो नहीं आदत है कि एक घंटा में जो है बीस मिनट को जो बर्बाद कर दो फालतू का टाइम वेस्ट करके। मेरा रहता है कि आप लोग को मैं एक घंटा पढ़ाता हूँ अगर दिन में, तो उसको भी पूरी तरह से दूँ। व्यू पाने के लिए मैं कुछ भी नहीं करता। तो आप लोग को लाइक खुद से करना है, ठीक है, मैं नहीं बोलता हूँ, तो इसीलिए लाइक करना आपको, ठीक है। उसके अलावा आपको कमेंट करना है, कमेंट करके बताना है कि आपको कैसा लगा, एफर्ट कैसा लग रहा है, और ये जो मेहनत जितना मैं कर रहा हूँ, जैसे इसको मैं थ्री डे लगा बनाने में, थ्री से लेकर फोर डे लग रहा है, कि क्या इसके लिए आपको यूजफुल हुआ कि नहीं। आप लोग नोट्स प्रिपेयर कीजिएगा, नोट्स को अच्छे से बनाएगा ताकि आपको एग्जाम क्वालिफाई करने में हेल्प करे। और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक आप लोग शेयर करना, शेयर करोगे तो ज़्यादा बच्चों तक पहुंचेगा, ताकि ये पावरफुल एक बनेगा एक इंस्टीट्यूट के तौर पे, ताकि आगे चलकर मैं और सारा चीज़ आपको प्रोवाइड कर सकूँ। अरे आपको फ्री में प्रोवाइड किया जा, किया जा रहा है, जो कि पेड कोर्स है, मैं खुद पढ़ाता हूँ अदर अदर एकेडमी में जिसका पैसा लेते हैं, लेकिन आप लोग को मैं खुद से अपना चैनल से पढ़ा रहा हूँ, मैं चाहता हूँ फ्री में पढ़ाने का। तो आप लोग अगर इस चीज़ को चलते रहेगा तो ऑब्वियसली मैं हमेशा फ्री में प्रोवाइड करूँगा। अगर सही तरह से व्यू वगैरह नहीं मिला तो मैं इसको पेड कर दूंगा, बट पेड करने का चांस एक परसेंट भी नहीं है, मैं नहीं चाहता हूँ करना, बट प्लीज़ आप लोग इसको शेयर जरूर करो, ठीक है, क्योंकि व्यू जब तक अच्छा नहीं होगा, आप लोग को जरूरत नहीं होगा तो मैं क्यों पढ़ाऊँगा आप लोग, राइट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and God bless you all.